हेलो दोस्तों, LetscrackIT की मैगजीन एनालिसिस सीरीज़ में आप लोगों का स्वागत है। और 16 से लेकर के 31 मार्च 2022 की down to earth magazine आप लोगों के सामने है। इसमें जो ब्रॉड टॉपिक है लगभग 20 पेजेस में कवर किया गया है वो है आपका six mass extinction. Six mass extinction से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन मेंस में पूछा जाएगा तो आप इधर से सोल्व कर पाओगे। इसके अलावा इसके अंदर और भी चीज़ें हैं जो छोटी-मोटी हम यहाँ पर पढ़ते हैं, कई सारी न्यूज़ यहाँ पर हम कवर करते हैं, वो सब हिंदी भाषा में कवर करने की कोशिश की जाती है। मैगजीन इंग्लिश में ही प्रकाशित होती है। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, एनोटेड पीडीएफ भी मिल जाएगी, क्लीन पीडीएफ भी मिल जाएगी। ओरिजिनल ई पीडीएफ नहीं अवेलेबल हो पाती है क्योंकि उसके प्राइसेस भी आप देख सकते हैं लगभग साठ रुपये की मार्केट में आती है। आपको खरीदने की जरूरत नहीं है, जितने इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं कवर करा दिए जाते हैं, यही तो आपका बेनिफिट यहाँ पर बन जाता है। तो चलो पहले आर्टिकल की तरफ चलते हैं। शुरू के दस पेज किसी भी काम के नहीं थे क्योंकि उनमें पिछले रिव्यू दिए गए थे और कुछ एडवर्टाइजमेंट वहाँ पर दिए गए थे। तो सबसे पहली जो न्यूज़ है वो यही आपके काम की आती है। ऑयल है, वीट है, माइक्रो चिप्स हैं, ऐसे जितने भी स्ट्रेटेजिक मिनरल्स हैं जो कि स्पेशली आर्कटिक रीजन में पाए जाते हैं, उन सभी की शॉर्टेज यहाँ पर पड़ गई है। सिंपल सी बात है, जब किसी कंट्रीज़ के बीच में वॉर हो रही है तो इंपोर्ट एक्सपोर्ट वहाँ पर हार्म होता ही होता है। ऑयल के प्राइसेज यहाँ पर बढ़े, एक बैरल एक सौ पच्चीस डॉलर का है। आपके, अ, जो कोल है उसके प्राइसेस भी यहाँ पर बढ़े। रीज़न साफ है कि रशिया से सप्लाई यहाँ पर रिड्यूस हो गई है। पूरी दुनिया जो रशिया पर डिपेंडेंट थी कुछ हद तक के लिए, वो सभी के सभी यहाँ पर आपके हर्ट हुए हैं। रशिया मेजर सप्लायर है लिक्विफाइड नेचुरल गैस का, पर्टिकुलरली यूरोप में बहुत ज़्यादा भेजा जाता है। ओके, यूएस में, ईरान में यहाँ पर इन चीज़ों को भेजा जाता है। तो अभी क्या है कि, अ, अगर रशिया से चीज़ें नहीं आ रही हैं तो दूसरी कंट्रीज़ की तरफ र-, रुख करना पड़ेगा। अब यूएस है, ईरान है, ये भी सब, अ, ऑयल के यहाँ पर, अ, प्रोडक्शन करते हैं, तो उन सब के ऊपर जो है वो उनकी कह सकते हैं कि, अ, वो लोग यहाँ पर इसके प्रोडक्शन को लगातार बढ़ा रहे हैं और प्रोडक्शन जो है वो ऑयल का भी बढ़ाया जा रहा है, प्रोडक्शन जो है वो कोल का भी यहाँ पर बढ़ाया जा रहा है। लेकिन इसके बीच में ही आपको यहाँ पर ये भी ध्यान में रखना है कि जब ये समय ऐसा चल रहा है कि एनवायरमेंटलिस्ट इस बात पर फोकस कर रहे हैं कि ऑयल के प्रोडक्शन को कम करा जाए और कोल के प्रोडक्शन को कम किया जाए, ऐसे में हम या फिर कुछ कंट्रीज ऑयल और वीट, ऑयल और आप कहो कोल के प्रोडक्शन को यहाँ पर बढ़ावा देने की कोशिश कर रही हैं। ओके, तो ये जो शिफ्ट है कोल के लिए, ये हमारे जो क्लाइमेट टारगेट्स हैं अलग-अलग कंट्रीज़ के, ओवरऑल देखो यार अलग-अलग कंट्रीज़ के करोगे तो फिर ऐसे काम नहीं होगा। देखो क्लाइमेट चेंज एक बड़ी प्रॉब्लम है, पूरी दुनिया को साथ मिलकर लड़ना पड़ेगा। एक कंट्री अलग-अलग कंट्री की बात करोगे तो काम नहीं हो पाएगा, पूरी दुनिया को साथ लेकर के चलना पड़ेगा। तो इस चीज़ को देखते हुए यहाँ पर आपको पता चलेगा कि, अ, क्लाइमेट, अ, चेंज के जो टारगेट्स हमने पेरिस एग्रीमेंट के अंदर में रखे हैं वो यहाँ पर पूरे नहीं हो पाएंगे। ओके, तो कन्फ्लिक्ट जो है उससे एग्रीकल्चर सेक्टर पर भी इंपैक्ट पड़ेगा। रशिया है, यूक्रेन है, दुनिया का आप देखो एक, एक चौथाई, एक क्वार्टर ऑफ वर्ल्ड्स वीट के ट्रेड को ये यहाँ पर कंट्रोल करते हैं। ओके, तो कॉर्न का प्रोडक्शन है, सनफ्लावर का प्रोडक्शन है, अ, ये आपको मिलेगा कि यूक्रेन का, अ, यूक्रेन के अंदर कॉर्न और सनफ्लावर ऑयल का प्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा किया जाता है। तो सप्लाई पूरी तरीके से डिसरप्ट यहाँ पर होगी और इससे क्या है कि फूड इन्फ्लेशन भी आपका यहाँ पर होगा। कंट्रीज़ लाइक इंडिया जो कि इंपोर्ट करती हैं इन चीज़ों को, अ, उसमें भी यहाँ पर आपकी दिक्कत आने वाली है। हम ऑयल को बेसिकली एडिबल ऑयल को ज़्यादातर इंपोर्ट ही करते हैं। ओके, तो इन सब में भी दिक्कत यहाँ पर आएंगी। इसके अलावा जो अलग कंट्रीज़ हैं उनमें फूड सिक्योरिटी की भी प्रॉब्लम यहाँ पर आ सकती है, रिस्क यहाँ पर आपका बढ़ सकता है। इसके अलावा अगर आप देखें तो जो इंडस्ट्रियल मेटल्स हैं लाइक कॉपर है, एल्यूमिनियम है, पैलेडियम है, नियॉन है, जो कि इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट मिनरल्स यहाँ पर हो गए या फिर मेटल्स यहाँ पर हो गई, उनकी भी शॉर्टेज यहाँ पर पड़ेगी, जिससे कि सेमीकंडक्टर जो इंडस्ट्रीज़ हैं उनको भी रिस्क यहाँ पर पड़ेगा। तो तीन जो ब्रॉड पॉइंट्स हैं वो यहाँ पर आपके कवर किए गए। पहला पॉइंट तो यहाँ पर आपका ये था कि जो फॉसिल फ्यूल के सोर्सेज हैं उनके बारे में यहाँ पर बात की गई। दूसरी चीज़ एडेबल और आपकी फूड सिक्योरिटी की बात यहाँ पर की गई, और तीसरी चीज़ जो है वो इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ की यहाँ पर बात की गई। तो तीनों चीज़ों पर यहाँ पर आपका फ़र्क पड़ेगा। तो जस्ट इस तरीके से आपको इस आर्टिकल को यहाँ पर ख़त्म करना था। दूसरी पॉइंट आपको यहाँ पर मिलेगा कि टेक्नोलॉजी, चाइना ने आपका क्रिप्टो करेंसी को बैन किया था पिछले साल, ठीक है, और लगभग सितंबर 2021 में इन्होंने क्रिप्टो करेंसी को बैन किया था। तो क्रिप्टो करेंसी को बैन करने का मतलब है कि अब उससे रिलेटेड जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं वो सब इलीगल यहाँ पर हो गई। आप बिटकॉइन की ना तो माइनिंग कर सकते हो ना ही ट्रेडिंग कर सकते हो। ओके, बिटकॉइन की माइनिंग का मतलब ये होता है कि बिटकॉइन जो है वो कई सारे कंप्यूटर सॉफ्टवेयर्स को यूज़ करके, जो कि हैवी जो एनर्जी कंज्यूम यहाँ पर करते हैं, उनको यूज़ करके आप बिटकॉइन की माइनिंग यहाँ पर करते हो। और इस तरीके से जो है वो बिटकॉइन की माइनिंग एक एनर्जी इंटेंसिव और कार्बन इंटेंसिव प्रोसेस बन जाती है। बिटकॉइन की माइनिंग में बहुत भारी मात्रा में कार्बन प्रोड्यूस यहाँ पर होता है, इससे कंट्री का कार्बन फुटप्रिंट बढ़ जाता है। इसी चीज़ को देखते हुए चाइना ने क्रिप्टो करेंसी को बैन कंट्री के अंदर यहाँ पर कर दिया कि किसी भी तरीके की माइनिंग चाइना के अंदर बिटकॉइन की यहाँ पर नहीं की जा सकती। ओके, अब चाइना के अंदर नहीं होगी तो कहीं और तो होगी। तो लोग जो हैं अब यूएस और कजाकिस्तान के अंदर शिफ्ट हो गए हैं, अब वहाँ जा कर के माइनिंग यहाँ पर की जाती है। तो आप देखो कि यूएस है, कजाकिस्तान है, ये आपके ग्रीन हाउस गैस इमिशन जो कि पहले से ही काफ़ी ज़्यादा निकलती है, साथ में ही बिकम यानी कि बन गए हैं the biggest hub for the bitcoin mining. अब ये बिटकॉइन माइनिंग के सबसे बड़े हब में से कुछ हो गए हैं। बिटकॉइन माइनिंग के कारण जो है वो आप देख सकते हो कि लगभग 130 terawatt hours per hour year के हिसाब से बिजली यहाँ पर कंज्यूम होती है। ये रटने की ज़रूरत नहीं है कितनी होती है, लेकिन आप देखो कि ये एक एनर्जी इंटेंसिव प्रोसेस है, ये कार्बन इंटेंसिव प्रोसेस है, इसमें बहुत ज़्यादा एनर्जी का यूज़ होता है, साथ में ई वेस्ट भी बहुत ज़्यादा जनरेट होता है। ये कुछ प्रॉब्लम्स हैं जिसकी वजह से इंडिया भी बिटकॉइन को लीगल नहीं कर रहा है अभी तक। ओके, तो ये सब सब कॉमन हो गया, पिछले तीन चार साल में बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हुआ है बिटकॉइन क्रिप्टो करेंसीज के अंदर। तो ये कॉमन प्रॉब्लम्स हैं कि किस तरीके से यहाँ पर चीज़ें हुई हैं। जैसे ही क्वांटम कंप्यूटर डेवलप हो जाएगा ये चीज़ें आसान हो जाएंगी। ओके, तो तब चीज़ें थोड़ी सी बदलनी यहाँ पर शुरू हो जाएंगी। तो कुल मिला के आप यहाँ पर याद रखो कि चाइना का जो आप देखो क्रिप्टो करेंसी बैन है, इसकी वजह से फाइनेंशियल इंपैक्ट तो पड़ेंगे ही पड़ेंगे, लेकिन जो एनवायरमेंटल इंपैक्ट है वो भी यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेंगे। तो ये जो बैन है ये एनवायरमेंट पर भी इंपैक्ट डालेगा, क्योंकि अब जो इमिशन चाइना के अंदर होते वो यूएस और कजाकिस्तान के अंदर आपको देखने के लिए मिलेंगे। ओके, तो ये पॉइंट आपको यहाँ पर पता होना चाहिए। उसके अलावा लिखा हुआ है vaccine wastage high with slump in demand. कह सकते हैं आप देखेंगे कि जो आपकी रिच कंट्रीज़ हैं या फिर मिडिल इनकम कंट्रीज़ हैं, लो इनकम कंट्रीज़ की बात नहीं कर रहे हैं, वो कंट्रीज़ ऐसी हैं उन्होंने वैक्सीनेशन किया है, वैक्सीनेशन करने के बाद जैसे ही डिमांड कम हुई वैक्सीन वेस्टेज उनका यहाँ पर बढ़ गया, ठीक है, तो उनकी जो वैक्सीन है वो यहाँ पर वेस्ट होनी शुरू हो गई। अब बताइए ऐसी सिचुएशन है कि अफ्रीका जैसी कंट्रीज़ वहाँ पर वैक्सीन अवेलेबल ही नहीं है और ये जो आपकी रिच और मिडिल इनकम कंट्रीज़ हैं वो इन चीज़ों को वेस्ट कर रही हैं। तो this is not a sustainability option. Okay, हम पूरी दुनिया को साथ लेकर के चलने की बात कर रहे हैं किसी भी प्रॉब्लम के लिए ओके, तो ये चीज़ें इस तरीके से वर्क यहाँ पर नहीं करेंगी। अब कौन सी कंट्री में कितना वेस्टेज है नॉट इंपॉर्टेंट, लेकिन आप समझो कि अफ्रीका जिसमें वैक्सीन इनइक्वलिटी बहुत ही ज़्यादा है, लगभग 8 से सिर्फ 10% लोग ही वैक्सीनेटेड यहाँ पर हो पाए हैं, उनको बहुत ज़्यादा वैक्सीनेशन की ज़रूरत है और आप जो यहाँ पर वैक्सीन वेस्ट कर रहे हैं उसको आप ट्रांसपोर्ट क्यों नहीं कर देते। तो ये सब कुछ चीज़ें हैं, कुछ इशूज़ हैं जो कि सॉर्ट नहीं हो रहे हैं। ओके, तो ये डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए। वैक्सीन हेसिटेंसी देखने के लिए मिल रही है। इंडिया ने तो सही किया अपना, पहले ही कई देशों को वैक्सीन यहाँ पर आपकी ट्रांसपोर्ट की हैं, तो इंडिया आप इसको इंडिया, इंडिया को इससे अलग रखें, इंडिया में ज़्यादा, अ, चीज़ें यहाँ पर वेस्ट नहीं हो रही हैं। ये आप देख सकते हो आप, in India the centre ordered the states on March 3 to curb wastage by swapping near expiry vials at private clinic with those of the long ones of the government centre. तो जितने भी प्राइवेट ऐसे, अ, हॉस्पिटल्स हैं जिनमें वैक्सीन यहाँ पर लगाई जा रही हैं, अगर उनके पास कोई भी वैक्सीन है जो कि एक्सपायर हो चुकी है तो आप उसको एक्सचेंज करो जल्दी से जल्दी और इस वेस्टेज को कम करने की कोशिश यहाँ पर आप करो। ओके, तो ऐसी सब चीज़ें आपकी यहाँ पर चल रही हैं। थोड़ा थोड़ा आइडिया रखो क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा। उसके बाद बिट्स इंडिया के अंदर अगर हम देखने की बात करें, इंडिया में आपको मिलेगा कि यहाँ पर जो फार्मर्स हैं तेलंगाना के अंदर, उन्होंने हड़ताल की है। उन्होंने कहा है कि हमें 1 लाख रुपए तक का जो कोन, क्रॉप लोन वेवर यहाँ पर होता है वो डिमांड कर रहे हैं, और साथ ही साथ जो शुगर फैक्ट्री यहाँ पर आपकी पड़ी हुई है कुछ इलाकों के अंदर, उसकी भी रीओपनिंग की बात यहाँ पर कर रहे हैं। तो ये आपको फार्मर एजिटेशन देखने के लिए मिलेगी। कर्नाटक ने क्या किया है, कर्नाटक ने पॉज कर दिया। कर्नाटक के अंदर माइनिंग एक्टिविटीज़ की जा रही थी, क्वेरिंग एक्टिविटीज़ की जाती थी, ओपन कास्ट माइनिंग यहाँ पर की जा रही थी। अब कर्नाटक ने इसको यहाँ पर बंद कर दिया है। उन्होंने देखा कि भाई इसकी वजह से भारी मात्रा में लैंडस्लाइड आई, तो हम इसको अब यहाँ पर, अ, जो है वो नहीं लागू करेंगे। इस प्रोजेक्ट को इन्होंने यहाँ पर बंद करने का फैसला ले लिया है। तीन लोग डरे, तीन लोग मरे, ओके, अ, अ, डेड हुए, ओके, और इसकी वजह से आपका कई, अ, लोग और घायल भी हुए होंगे, ओके। तो उन सब के कारण आपको देखने के लिए मिलेगा कि जो रीज़न है वो ओवर एक्सप्लॉइटेड किया जा रहा था, माइनिंग की जा रही थी। जब, अ, देखो हम दूसरों की गलती से नहीं सीखते, ऐसी एक्टिविटीज़ पहले भी हुई हैं, ओके, ऐसी एक्टिविटीज़ पहले भी हुई हैं और हमने उनसे कुछ नहीं सीखा। कर्नाटक ने फिर भी इसको मंजूरी दे दी, ये बहुत ही गलत था, लेकिन जब डेथ हुई तो फिर मना कर दिया। ओके, पहले ही मना करना चाहिए था ना, अगर इकोलॉजिकल फ्रेजाइल एरिया है कर्नाटक का, वेस्टर्न घाट्स वहाँ पर पड़ते हैं, तो आपको इन चीज़ों को पहले सोचना चाहिए कि भाई लैंडस्लाइड तो आएगा ही आएगा अगर आप माइनिंग एक्टिविटीज़ वहाँ पर करोगे तो। ओके, तो ये यही तो आपकी बीमारियाँ हैं, ठीक है, जो सोसाइटी को इस तरीके से एनवायरनमेंट को हर्ट यहाँ पर करती हैं। उसके अलावा जो आपका national institute of cotton research है, उन्होंने फिर वही जो पिछले 3-4 साल से चीज़ें चल रही हैं कि जो आपकी कॉटन है उसके अंदर पिंक वोलवॉर्म नाम का जो यहाँ पर आपका कीड़ा लग जाता है, इन्फेस्टेशन देखने के लिए मिलता है, तो वही देखने के लिए मिला पंजाब और हरियाणा के अंदर। और जब हम बात करते हैं पिंक वुलवॉर्म की तो हमारे सामने बीटी कॉटन ऑप्शन यहाँ पर आ जाता है और फिर वही जीएम कंट्रोवर्सी यहाँ पर शुरू हो जाती है। तो ये सब चीज़ें पिछले 3-4 साल से लगातार चल रही हैं, सेम चीज़ें हैं, UPSC क्वेश्चन भी पूछता है, पूछा भी गया है, ओके। तो ऐसी सब चीज़ें यहाँ पर आपकी चलती रहती हैं। आपको जस्ट ये एक बार में ख़त्म करके आर्टिकल को आगे बढ़ना था। अब इस साल ये फिर न्यूज़ में रहेगा, लेकिन बार बार पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, सेम चीज़ें आपकी रिपीट होती रहती हैं। जैसे आप देखोगे कि स्टबल बर्निंग का इशू है, वो फिर से आपका शुरू हो जाएगा अगले साल, ओके। तो जस्ट अगर कोई नया डेवलपमेंट हो रहा है, कोई नई तकनीक आ रही है स्टेबल बर्निंग को ख़त्म करने की, तो आप उसको देखो, वरना सेम ही कंसेप्ट है कि भाई क्यों स्टेबल बर्निंग यहाँ पर की जानी है।
उसके अलावा यूनियन गवर्नमेंट ने 26 फरवरी को जो कुछ कंप्लायंस थे उनको रिलैक्स किया है, लाइक साइंटिस्ट हैं वो अब आसानी से जो रिसर्च पेपर्स हैं या फिर डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ हैं उनमें ग्रांट को एक्सेस कर पाएंगे और रिसोर्सेज यहाँ पर ले पाएंगे, जिससे इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ को यहाँ पर बढ़ावा दिया जाए। और इसके लिए आपका एक सिंगल स्टेप अप्रूवल जो है वो तैयार किया जाएगा, जिससे कि जो साइंटिस्ट वगैरह हैं उनको ज़्यादा डिले भी ना हो किसी भी रिसर्च को करने के लिए, और ये रिसर्च इकोसिस्टम को बढ़ावा देने के लिए काम यहाँ पर आपका किया गया है। पूरी दुनिया में क्या चल रहा है, तो पूरी दुनिया में ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो आपका स्टेट ऑफ क्वींसलैंड है, ईस्ट कोस्ट पर आपका पड़ेगा, वहाँ पर भारी मात्रा में रेन हुई और फ्लैश फ्लड्स यहाँ पर देखने के लिए मिली। कितनी एम एम बारिश हुई नॉट इंपॉर्टेंट, कितने पीपल डाई हुए नॉट इंपॉर्टेंट, बट इसका रीज़न बताया जा रहा है कि ला नीना वेदर पैटर्न के कारण भारी बारिश आपको देखने के लिए मिली। ला नीना जो है वो एक कोल्डर फेस है अल नीनो सदर्न ऑसिलेशन का, और वार्मर फेस जो है वो अल नीनो ही है। ओके, तो ये फिनोमिना जो है जिसकी वजह से आपका कंट्री में फ्लैश फ्लड्स देखने के लिए मिले। फ्लैश फ्लड्स कॉमन है नॉर्थ ईस्ट इंडिया के अंदर, ओके, और ब्रह्मपुत्रा रिवर के सराउंडिंग एरियाज में, स्पेशली असम के अंदर फ्लैश फ्लड्स की कंडीशन हमें लगभग हर साल देखने के लिए मिल ही जाती है। कंट्री है पनामा, जो कि काफ़ी अच्छे डिसीजन लेता है, और इन्होंने मार्च तीन को एक लेजिस्लेशन यहाँ पर पास किया। इन्होंने कहा कि अब हम जो नेचर को है लीगल राइट यहाँ पर डिक्लेयर कर रहे हैं, हम जितनी भी अगली प्लान्स बनाएंगे, जितनी भी अगली पॉलिसीज़ बनाएंगे, उन सब में एनवायरनमेंट को बचाने की सारी कोशिश होगी। मतलब ये ग्रीन इकोनॉमी को प्रमोट करने की कोशिश यहाँ पर की जा रही है। इकोनॉमी से रिलेटेड मान लो रोड डेवलपमेंट भी कर रहे हो तो उसमें जितना ज़्यादा हो सकेगा उतना एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन करेंगे, उतना डिग्रेडेशन होने से हम एनवायरनमेंट को यहाँ पर बचाएंगे। तो ये काम आपका यहाँ पर किया जा रहा है कि कंजर्व करेंगे बायोडाइवर्सिटी को, चाहे कोई भी इकोनॉमिक प्रोजेक्ट हो उसके अंदर जितना मैक्सिमम हो सकेगा एनवायरनमेंट की तरफ ध्यान दिया जाएगा। एक कंट्री है होंडुरस, होंडुरस ने ओपन पिट माइनिंग को यहाँ पर आपका बैन कर दिया, कहा है कि इससे पॉल्यूशन होता है, डिफोरेस्टेशन होता है, एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन होता है, माइनिंग नहीं की जाएगी और ये चीज़ें आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगी। The country will no longer grant environmental licence, environmental licence ही नहीं दिया जाएगा माइनिंग के लिए, माइन, माइनिंग के जो प्रोजेक्ट्स हैं, और ये जो प्रोजेक्ट्स हैं वो तुरंत ही बंद कर दिए जाएंगे। तो ये एक और पॉजिटिव डिसीजन एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी के लिए आपको देखने के लिए मिलेगा। ये दोनों ही डिसीजन अच्छे यहाँ पर आपके बनते हैं। मलेशिया, मलेशिया ने दो मार्च को अनाउंस किया कि ये कार्बन ट्रेडिंग को रेगुलेट करने के लिए लॉ जो है वो यहाँ पर पास करेगा, और इसमें इन्हें काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स नज़र आ रही थी क्योंकि कई सारे जो इश्यूज़ हैं वो इलीगल यहाँ पर आपके चल रहे थे, तो इसको रेगुलेट करने के लिए एक लॉ जो है वो मलेशिया के अंदर पास किया जाएगा। कार्बन ट्रेडिंग आप समझते हैं, कंपनसेटरी एफोरेस्टेशन का भी पार्ट यहाँ पर बन जाता है कार्बन ट्रेडिंग। ओके, किसी ने पेड़ लगाए, ओके, पेड़ लगाने के बाद उसने कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन किया होगा, कार्बन को एब्जॉर्ब किया होगा, तो आप उसको पैसे दो और उस पूरे के पूरे जो इकोसिस्टम उसने यहाँ पर तैयार किया है, वो पेड़ वगैरह लगाए हैं, कार्बन का सिक्वेस्ट्रेशन किया है, उसको आप परचेज कर लो। ये सब कंपनीज वगैरह के लिए जरूरी हो जाता है जिन पर लीगल मैंडेटरी है कि आप इतना कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन करोगे, या फिर कंपनसेटरी एफोरेस्टेशन के अंदर अगर आप देखें तो किसी ने अगर कह सकते हैं कि अपने इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट के लिए क्लियरेंस लिया है और एक लैंड पैच को यहाँ पर क्लियर किया है, तो उसके बदले में उसे दूसरा लैंड पैच यहाँ पर तैयार करना है। अब आसानी से नहीं मिल पाता है, तो इसके लिए ही आपका ये कार्बन ट्रेडिंग का कंसेप्ट यहाँ पर डाला गया था कि आप खुद मत लगाओ, आप लगा लगाया किसी से परचेज कर लो, that point is called carbon trading. और ये पेरिस एग्रीमेंट के अंदर में भी काम करता है। ओके, तो ये एक ओवरऑल टर्म है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रह रही है, पूरी जो दुनिया है उस पर ये काफ़ी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट के रूप में उभर करके आ रहा है। इंडस्ट्रीज़ के लिए काफ़ी आसान यहाँ पर पड़ जाता है, इसीलिए इसमें लीगल एक्टिविटीज़ भी देखने के लिए मिलती हैं, तो उन सबको रेगुलेट करने के लिए ये लॉ यहाँ पर लाया गया है। मलेशिया के अंदर लाया गया है, इंडिया के अंदर नहीं लाया गया है, तो ज़्यादा पीएचडी करने की जरूरत नहीं है। लेकिन इसकी वजह से आपको जो मिलेगा कि single carbon trading platform develop किया जाएगा। अगर कोई भी कार्बन ट्रेडिंग करनी है तो इस प्लेटफॉर्म पर रजिस्टर करो और कार्बन ट्रेडिंग को अंजाम दे सकते हो। ओके, तो ये सब चीज़ें यहाँ पर ही यहाँ पर की जा रही हैं। उसके बाद आगे चलते हैं और लिखा हुआ है अर्बन लैडर, और इसके अंदर जो बात की जा रही है वो बात की जा रही है फीकल स्लज मैनेजमेंट की। और फीकल स्लज मैनेजमेंट जो है वो इंडिया में न्यू सैनिटेशन चैलेंज के रूप में है। हमने स्वच्छ भारत मिशन यहाँ पर लॉन्च किया 2 अक्टूबर 2014 को। हमने कहा 2 अक्टूबर 2019 तक स्वच्छ भारत मिशन का फेज़ वन यहाँ पर चलेगा और हम कंट्री को ओपन डेफिकेशन फ्री यहाँ पर कर देंगे। हर एक रूरल एरिया के अंदर जो आप कह सकते हो कि एक टॉयलेट जो है वो यहाँ पर ज़रूर से यहाँ पर होना चाहिए, उसको हमने 2 अक्टूबर 2019 तक पूरा किया। हमने हर घर में टॉयलेट्स बनाए और हमने जो है कंट्री को ओपन डेफिकेशन फ्री यानी ओडीएफ स्टेटस यहाँ पर दिला दिया। फिर हमने 2 अक्टूबर 2019 को स्वच्छ भारत मिशन फेज़ टू यहाँ पर लॉन्च किया और उसके अंदर कहा ये जो ओडीएफ स्टेटस हमने पूरी कंट्री को दिलाया है, इसमें हम जो है वो अब ओडीएफ प्लस बनाने की कोशिश करेंगे। ओडीएफ का मतलब था ओपन डेफिकेशन फ्री करना, यानी कि टॉयलेट्स वगैरह का कंस्ट्रक्शन करना। ओडीएफ प्लस का मतलब ये है कि ये जो टॉयलेट वगैरह हैं उनमें ही लोग जाएं, ऐसा नहीं है कि टॉयलेट बन गया तो अभी भी आप बाहर ही जा रहे हो। ओके, तो ये जो बिहेवियरल चेंज का कंसेप्ट था ये आपका ओडीएफ प्लस के अंदर लाया गया, मतलब लोग वापस तो नहीं पटरी पर जा रहे। ओके, तो ये चीज़ें इनकी मॉनिटरिंग करने के लिए, इन सबका एवोल्यूशन करने के लिए ओडीएफ प्लस का स्टेटस लाया गया। इसके साथ साथ स्वच्छ भारत मिशन टू के अंदर जो आप देख सकते हो कि वाटर सिटी के रूप में हमें डेवलप करना है, वाटर विलेजेस के रूप में इनको डेवलप करना है, मतलब वाटर सस्टेनेबिलिटी भी होनी चाहिए। स्वच्छ भारत मिशन एक बहुत बड़ा प्रोग्राम है, इसके अंदर आपकी हर चीज़ आ जाती है, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट से लेकर के हर चीज़ मैनेजमेंट, मतलब फीकल स्लज मैनेजमेंट भी इसके अंदर में इंक्लूड किया जाता है। तो कुल मिला के अगर हम यहाँ पर देखने की बात करें आर्टिकल के अंदर क्या कहा गया है, तो रूरल ट्रीटमेंट प्लांट अगर नहीं है फीकल स्लज के लिए तो ये काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम यहाँ पर हो जाती है। तो चलो इस आर्टिकल में कुछ पॉइंट्स यहाँ पर निकालने की कोशिश करते हैं। सिर्फ टॉयलेट बनाना ही सैनिटेशन नहीं हो जाता कि टॉयलेट बन गई तो सैनिटेशन हो गया, नहीं। हमने स्वच्छ भारत मिशन फेज़ वन के अंदर लगभग 110 मिलियन टॉयलेट्स कंस्ट्रक्ट कंस्ट्रक्ट किए हैं, लगभग 11 करोड़ के करीब टॉयलेट्स हमने यहाँ पर बनाए हैं 60 महीने में, यानी पिछले पाँच सालों के अंदर। और 2 अक्टूबर 2019 को हमने कंट्री को ओडीएफ फ्री डिक्लेयर कर दिया। National annual rural sanitation survey 2019-20 ने भी ये बताया कि स्वच्छ भारत मिशन ने लगभग 99.9 परसेंट हाउस होल्ड को रूरल इंडिया के वहाँ पर आपका जो टॉयलेट्स हैं वो यहाँ पर कंस्ट्रक्ट किए हैं। और ये जो है इन्होंने चीज़ों को थोड़ा सा सही बताने की कोशिश करी कि हाँ भी स्वच्छ भारत मिशन के लक्ष्य कुछ हद तक जो पूरे यहाँ पर हुए हैं। उसके अलावा इंडिया का जो सैनिटेशन चैलेंज है, लेकिन ये अभी भी कुछ रिमेन रह गया है और ये एक और मैटर बन जाता है कि कुछ लोग जो हैं वो वापस तो नहीं जा रहे हैं, ठीक है, ये मैंने आपको बता दिया कि ओपन डेफिकेशन फ्री तो आपने कर दिया, लेकिन कुछ लोग वापस अपनी हैबिट तो यहाँ पर चेंज नहीं कर रहे हैं। उन चीज़ों को देखते हुए और स्वच्छ भारत मिशन फेज़ टू यहाँ पर लॉन्च किया गया। तो ये पॉइंट तो आपका यहाँ तक मैंने क्लियर कर ही दिया था। इसके अलावा स्वच्छ भारत मिशन डैशबोर्ड की अगर हम यहाँ पर बात करें तो लगभग 160 मिलियन हाउस होल्ड जो कि रूरल इंडिया के अंदर पड़ते हैं, लगभग ऑल ऑफ, ठीक है, सभी जितने भी यहाँ पर पड़ते हैं उन सभी के अंदर टॉयलेट्स यहाँ पर मौजूद हैं। हम अगर एज्यूम करें, अब यहाँ पर थोड़ा सा डाटा ऐसा दिया गया है जिसको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है कि एवरेज फीकस डेली कितना प्रोड्यूस होता है, ओके, उस हिसाब से बताया गया, आपको जानने की जरूरत नहीं, बट ये समझो कि एक दिन में लगभग zero point one two million ton के करीब जो फीकल मैटर है वो यहाँ पर जनरेट होता है। अब वो जनरेट हो रहा है, अगर उसको यहाँ पर सेफली डिस्पोजल नहीं किया, साइंटिफिक तरीके से डिस्पोज नहीं किया गया, साइंटिफिक तरीके से ट्रीटमेंट नहीं किया गया, तो ये एक भारी मात्रा में कह सकते हैं कि इकट्ठा हो जाएगा, ह्यूज वॉल्यूम यहाँ पर आपका बन जाएगा और हमारी जो सैनिटेशन कैंपेन्स हैं उन सबकी धज्जियाँ उड़ जाएंगी। मतलब जितना हम करना चाहते थे उतना यहाँ पर नहीं हो पाएगा। ओके, तो ये ऐसा ही आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा कि अगर हम कंटेमिनेटेड फीकल को ट्रीट नहीं करते हैं तो अनअवॉइडेबल डेथ्स देखने के लिए मिलेंगी। ओके, तो ये इंपॉर्टेंट है। आप देख सकते हो आर्टिकल के अंदर यही चीज़ें लिखी हुई थी कि सैनिटेशन जो है वो हमने यहाँ पर किया, लेकिन कुछ चैलेंजेस यहाँ पर आपके रह गए हैं, तो वही चीज़ें हैं जो कि बार बार आपको मिलेंगी। इन सबसे थोड़ा सा बचने के लिए हमने आ, मतलब डिस्पोज वगैरह हो, ट्रीटमेंट हो, सेफ डिस्पोजल हो जाए, इन सब के लिए हमने स्वच्छ भारत मिशन के अंदर एम्फेसिस किया था कि हम ट्विन पिट टॉयलेट्स यहाँ पर आपके बिल्ड करेंगे। ट्विन पिट्स टॉयलेट यहाँ पर बनाने की बात की गई थी, जो कि brick lined honeycomb design के यहाँ पर होंगे। सच अ टॉयलेट, अगर इस तरीके के टॉयलेट्स यहाँ पर बनाए जाएँ तो देखो इन टॉयलेट्स के अंदर एक खास बात होती है कि ये सेल्फ कंटेन्ड ट्रीटमेंट प्लांट्स यहाँ पर होते हैं। इसमें जो फीकल एक्सक्रीटा है वो अपने आप डीकम्पोज हो जाता है और सेफली उसको रीयूज किया जा सकता है एज अ मैन्योर। ओके, तो दिस इज़ द मकसद जो आपको यहाँ पर याद रखना है। ट्विन पिट टॉयलेट्स किस तरीके से वर्क करते हैं, देखो इस तरीके के ये होते हैं। ओके, ये आपकी शीट है और इस तरीके के ये चीज़ें यहाँ पर आपकी वर्क करती हैं। दो पिट्स होंगे, एक पिट जब फुल हो जाए तो आप दूसरे को यहाँ पर यूज़ करना शुरू करोगे। ओके, और ये वाला जो पिट है इसमें जो मटीरियल है वो डिकम्पोज होना शुरू हो जाएगा धीरे धीरे, और डीकम्पोज होने के बाद जो है वो आप उसको मैन्यूर के रूप में यहाँ पर यूज़ कर सकते हो और इससे जो कंट्री के ऑर्गेनिक फार्मिंग के गोल्स हैं वो भी यहाँ पर पूरे किए जा सकते हैं। तो ये कुछ इस तरीके से वर्क करता है। ये तो आपका एक डायग्राम है, अगर ओरिजिनली देखो कैसे बनाए जाते हैं तो ये वाली इमेज के अंदर आप देख सकते हो इस तरीके से इन चीज़ों को बनाया जाता है। 2017 में international non profit water aid ने यहाँ पर असेसमेंट की, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है किसी भी प्रोसेस का असेसमेंट, और इन्होंने बताया कि लगभग आठ स्टेट्स के अंदर ही सिर्फ 1000 हाउस हैं जिन्होंने जो आपके टॉयलेट्स हैं एसबीएम के अंदर बने हैं उनकी क्वालिटी और डिज़ाइन अच्छा है। ओके, तो इन्होंने इसका क्रिटिकल एनालिसिस किया। जैसा कि हमने पहले देखा जो हमारे पास इंस्टीट्यूशन मौजूद थे और नेशनल एनुअल रूरल सैनिटेशन, ठीक है, ये वाला इन्होंने सब अच्छा बताया, लेकिन जो आपका इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन थी उन्होंने कहा कि कुछ लूप होल्स यहाँ पर रह गए। सर्वे ने ये फाउंड किया that in many cases construction जो यहाँ पर किया गया है वो सब ऑप्टिमल है, मतलब बेंचमार्क उतने अच्छे नहीं हैं, unsuited for the local geography, local geography के हिसाब से भी नहीं बनाया आपने, एंड डिज़ाइन पैरामीटर्स भी यहाँ पर आपके अच्छे नहीं थे। A third of the toilet यानी कि लगभग 33% टॉयलेट जो आपने यहाँ पर बनाए हैं वो अनसेफ हैं, क्रिएट कर रहे हैं आपकी इमीडिएट हेल्थ हजार्ड्स और हेल्थ प्रॉब्लम्स को यहाँ पर आपका बढ़ावा दे रहे हैं। तो इन्होंने कुछ क्रिटिकल बातें इसके अंदर में बताई। अब ये आपको बातें कहीं और नहीं मिलने वाली, ना ही योजना मैगजीन के अंदर इन बातों को लिखते हैं, ना ही कुरुक्षेत्र के अंदर, ना ही न्यू इंडिया समाचार के अंदर, किसी और मैगजीन के अंदर इनके बारे में बात ही नहीं होती। इसलिए मुझे Down to Earth magazine बहुत ज़्यादा पसंद है, इसके अंदर दोनों पॉइंट्स यहाँ पर दिए जाते हैं। ओके, अब स्वच्छ भारत मिशन है, अब सेकंड फेज में चल रहा है, मैंने बताया 2 अक्टूबर 2019 से सेकंड फेज यहाँ पर आपका स्टार्ट हुआ था और इस फेज़ के अंदर आपका ओडीएफ प्लस स्टेटस पर तो फोकस है ही, वाटर क्लीन विलेजेस भी आपको यहाँ पर तैयार करने हैं, उसके अलावा solid and liquid waste management पर भी फोकस यहाँ पर किया गया है। ओके, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब solid and liquid waste management की बात है तो इन्होंने फीकल स्लज ट्रीटमेंट प्लांट्स लगाने की भी बात की है और रूरल एरियाज़ में फीकल स्लज ट्रीटमेंट प्लांट्स यहाँ पर लगाने की बात की है, जिससे कि जो वेस्ट आपका हाउस होल्ड से यहाँ पर निकल करके आएगा उसका सेफ डिस्पोजल यहाँ पर किया जा सके। बट ये ईजियर नहीं है, आपने कह तो दिया लेकिन ये बिल्कुल भी आसान यहाँ पर नहीं हो जाता। अनऑफिशियल एस्टिमेट्स ये बताते हैं कि कंट्री ने के अंदर सिर्फ 5 ऑपरेशनल रूरल जो फीकल स्लज ट्रीटमेंट प्लांट मौजूद हैं, कुल 5। आप देखिए कितना बड़ा कंट्री है और सिर्फ पाँच, पाँच स्टेट नहीं, 5 जगह पर। ओके, 3 जो है वो कर्नाटक के अंदर है, एक छत्तीसगढ़ के अंदर है, एक मध्य प्रदेश के अंदर है। बताओ सिर्फ 5 मौजूद हैं पूरी इंडिया के अंदर। ओके, तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है। ग्राम पंचायत ने ये भी कहा है, gram panchayat have a single person called the panchayat development officer who is responsible for overseeing the government project. तो सिर्फ एक ही बंदा ऐसा है, पंचायत डेवलपमेंट ऑफिसर ही है, जो कि इन सब चीज़ों की मॉनिटरिंग कर रहा है, इन सब चीज़ों की कंस्ट्रक्शन का वर्क यहाँ पर देख रहा है। तो ह्यूमन रिसोर्स भी एक मुद्दा बन जाता है कि हम किस तरीके से कंस्ट्रक्ट करें, मैनेज करें रूरल आपके जो फीकल स्लज ट्रीटमेंट प्लांट्स यहाँ पर बने, ये सब चीज़ें डिफिकल्ट हो जाती हैं। तो कुछ चुनौतियाँ मौजूद हैं लेकिन हमें करना तो पड़ेगा। On site treatment best option है। ओके, आपका जैसा कि हमने देखा कि ऑन साइट ट्रीटमेंट यहाँ पर आपको मिल जाएगा, बेस्ट ऑप्शन यहाँ पर बन जाता है। लेकिन फिर भी आप देखो हेल्थ प्रॉब्लम्स इन लोगों ने यहाँ पर बताई कि ये सब बनी हुई हैं। तो ये आप देखो कि ये एक कर्नाटक के अंदर पहला rural faecal sludge treatment plant यहाँ पर बनाया गया और उडुपी डिस्ट्रिक्ट के अंदर इसको बनाया गया। आप देख सकते हो कि किस तरीके से ये चीज़ें होती हैं। हाउस होल्ड का सारा जो वेस्ट है इन पाइप्स के जरिए इन पिट्स के अंदर जो है वो स्टोर किया जाएगा और उसको डिकम्पोज करने की कोशिश की जाएगी और धीरे धीरे जो है उससे मैन्यूर बनाने की कोशिश की जाएगी। ये एक सिस्टमेटिक डायग्राम है कि किस तरीके से यहाँ पर काम होता है।
यहाँ पर आप देखोगे कि एक मैकेनिकल जो मशीन है वो आपके जो पिट्स हैं उनको खाली करने की कोशिश करेगी हाउस होल्ड से, और इनको सबको इकट्ठा करके यहाँ पर लाया जाएगा। कुछ बैक्टीरिया है उनको स्टेबलाइज करना पड़ेगा, अनस्टेबलाइज करना पड़ेगा। ओके, कुछ और प्रोसेसेज हैं आपको जानने की जरूरत नहीं है, but this is the process. अब आप इसको एग्जाम में नहीं बना सकते, एग्जाम में बनाने के लिए ये, ये आपके लिए अच्छा है। आप सिर्फ इस पॉइंट को लिखिए कि पहले तो कैप्चर किया जाएगा, उसके बाद उसका स्टोरेज है, ट्रांसपोर्ट है, ट्रीटमेंट है और रीयूज़ है। तो इस तरीके से काम आपका यहाँ पर आपका किया जाएगा। मेरे हिसाब से जो सबसे अच्छी जो प्रॉब्लम है, इसका जो सबसे अच्छा जो तरीका है वो यही है कि आप जाओ ही मत, ठीक है। यहाँ पर जो पहली प्रोसेस है, ना ही प्रोड्यूस होगा, ना ही आपका ये जो है वो आपका स्टोरेज होगा, ना ही ट्रांसपोर्ट करने की जरूरत पड़ेगी, ट्रीटमेंट की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो सबसे अच्छा तरीका यही है कि जाओ ही मत। खैर ये मजाक था, ओके। और इसके बाद आगे चलते हैं, ये सब आप कर लेना। अब आ जाते हैं मेन आर्टिकल पर, जिसकी वजह से यहाँ पर आपकी बातें की जा रही हैं और बात हो रही है सिक्स मास एक्सटिंक्शन की। इस इमेज में आपको कुछ नहीं चमक रहा होगा, मुझे भी नहीं चमक रहा क्योंकि ये था ही ऐसा। तो बात हो रही है सिक्स मास एक्सटिंक्शन की। मास एक्सटिंक्शन जो है, जब 35% ऑफ the species threaten हो जाती हैं, एक्सटिंक्शन की कगार पर आ जाती हैं या एक्सटिंक्ट हो जाती हैं, तो हम उसको कहते हैं कि भाई मास एक्सटिंक्शन यहाँ पर आने वाला है। पहले पांच मास मास एक्सटिंक्शन यहाँ पर हो चुके हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, पांच मास एक्सटिंक्शन हो चुके हैं पूरी जब से पृथ्वी बनी है तब से लेकर के, और अब जो है वो सिक्स मास एक्सटिंक्शन यहाँ पर आने की कगार पर है। अब ये जो फाइव आपके मास एक्सटिंक्शन हुए हैं, इनका अपना टाइम पीरियड था, क्यों हुए ये भी एक रीज़न है, आपको पता होना चाहिए कि भाई पर्टिकुलर कोई अगर मास एक्सटिंक्शन है तो उसके पीछे का कारण क्या था। क्या वही कारण सिक्स मास एक्सटिंक्शन के लिए भी हो सकता है? नहीं। ओके, ये सिंपल सी बात है कि जो पहले पांच यहाँ पर एक्सटिंक्शन हुए हैं, क्या वो सेम होंगे छठे की तरह? नहीं, नहीं होंगे, ठीक है। छठा बिल्कुल अलग है, पिछले पांच सेम है लेकिन छठा बिल्कुल अलग है। क्यों? क्यों अभी हम देखते हैं आगे। ओके, तो अब थोड़ा सा पहले यहाँ पर हम पिछले जो पांच हैं उन पे थोड़ी सी यहाँ पर निगाह मार लेते हैं। ये रही स्लाइड, ये एक्चुअली मेरे पेड कोर्स से स्लाइड है, अभी पेड कोर्स लॉन्च नहीं हुआ है, अभी आधा ही तैयार हुआ है। ओके, अभी तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पर आपके बचे हैं। ये कुछ स्लाइड्स हैं उसमें से, ओके, और ये आपको बनी बनाई उस कोर्स के अंदर मिल जाती है, बट अभी कोर्स लॉन्च ही नहीं हो रहा है। ओके, अभी लॉन्च नहीं हुआ है तो आप पूछिएगा मत। पहले जो पांच यहाँ पर हुए हैं इनको नाम भी दिया गया है, लेट ओर्डोविनियन है, लेट डेवोनियन है, लेट पर्मियन है, आपको जुरासिक मिल जाएगा, उसके बाद क्रेस्टेशियस आपको मिल जाएगा। इनका अलग अलग टाइम पीरियड है, कोई साढ़े चार सौ मिलियन ईयर्स एगो हुआ था, कोई साढ़े तीन सौ मिलियन ईयर्स एगो पहले हुआ था। सभी की आप जो टाइमिंग है वो भी आप देख सकते हो, साढ़े चार सौ, साढ़े तीन सौ, दो सौ, मतलब एज अ ऐसा मत पढ़ो कि ये टाइम पीरियड इस तरीके से दिया गया है तो टाइम पीरियड रखना है, पहले कौन सा हुआ बाद में कौन सा हुआ, इस तरीके से आपको देख लो, ठीक है। क्योंकि UPSC अगर क्वेश्चन पूछेगा तो इसी तरीके से पूछ पाएगा, बाकी दूसरा तरीका नहीं है कि भाई आ, आ, आपको सबसे पहले से लेकर के और पांचवें तक मास एक्सटिंक्शन को यहाँ पर आप सीरीज में लगा करके दिखाओ, ठीक है, वो भी बहुत हार्ड बन जाएगा। ओके, तो ये चीज़ें मिलेंगी। तो जो आपका लेट पहला जो यहाँ पर मास एक्सटिंक्शन हुआ था, फर्स्ट मास एक्सटिंक्शन जिसको कहते हैं आप लेट ऑर्डोविसियन। ओके, ये आपको टर्म यहाँ पर मिल जाएगी, ये वाली। तो ये जो है इसके अंदर आपके 85% ऑफ द स्पीसीज आपकी खत्म हो गई थी। ओके, अब ये कौन कौन सी थी ये आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, बट ये इतना जरूर याद रखना कि 85% स्पीसीज आपकी यहाँ पर खत्म हुई थी, जिसकी वजह से फर्स्ट मास एक्सटिंक्शन इसको डिक्लेयर किया गया। दूसरा है आपका लेट डेवोनियन, इसके अंदर 75% स्पीसीज आपकी यहाँ पर खत्म हुई थी। ऐसे ही थर्ड है आपका लगभग 95% स्पीसीज यहाँ पर खत्म हो गई थी, और ये सबसे बड़ा मास एक्सटिंक्शन था क्योंकि आप देख सकते हैं 95% स्पीसीज यहाँ पर खत्म हुई थी। फोर्थ के अंदर 80% यहाँ पर खत्म हुई और फाइव के अंदर 76% खत्म हुई हैं। छठे के अंदर कितनी हुई हैं अभी देखेंगे आगे। ओके, क्या स्टेटस चल रहा है, किस तरीके से चीज़ें यहाँ पर आपकी चल रही हैं। तो ये इतना पॉइंट आपको इस स्लाइड से यहाँ पर पता होना चाहिए। फिर ये दूसरी स्लाइड आ जाती है। दूसरी स्लाइड के अंदर आपको यही सेम चीज़ें थ्योरी के रूप में मिलेंगी। इससे ज़्यादा आपको मास एक्सटिंक्शन में कुछ पढ़ना ही नहीं है कि भाई कौन कौन सी चीज़ें खत्म हुई। तो देखो फर्स्ट वाला था, इसका नाम लिखा हुआ है, इसका टाइम पीरियड लिखा हुआ है, कितनी स्पीसीज लॉस्ट हुई, इसका कारण क्या था स्पीसीज लॉस्ट होने का, ये इस स्लाइड के अंदर से आपको मिलेगा। आइस एज आई थी जिसकी वजह से सी लेवल राइज हुए। ओके, और आप देख सकते हैं जो एपलेशियन माउंटेन्स थे वो अपलिफ्ट हुए इसी समय के अंदर, और जो आप कह सकते हैं कि जो सिलिकेट रॉक्स यहाँ पर एक्सपोज हुई एपलेशियन माउंटेन्स के उठने के कारण, उसकी वजह से सी ओ टू एटमॉस्फेयर से यहाँ पर पूरी तरीके से शक कर ली गई और प्लेनेट जो है वो पूरी तरीके से जम गया। तो आइसेज यहाँ पर आपकी देखने के लिए मिली, जिसकी वजह से 86% ऑफ द स्पीसीज लॉस्ट हुई। ऐसे ही आपका सेकंड हुआ, इसका मैंने नाम दिया, इसका आपका टाइम पीरियड है, 75% स्पीसीज यहाँ पर आपकी लॉस्ट हुई। इसका कारण क्या था? इसका कारण था कि जो आपकी प्लांट्स थे, ठीक है, जो लैंड पर टेरेस्ट्रियल प्लांट्स थे, उनकी रूट्स जो हैं वो यहाँ पर आपकी खत्म हो गई थी। With the emergence of land plants their deep roots stirred up the earth, उनकी जो आपकी रूट्स हैं उस वो अर्थ के बहुत कह सकते हैं कि उनको ख़त्म कर दिया था। न्यूट्रिएंट जो हैं वो ओशन के अंदर चले गए थे। ये एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, ये आपको किसी और मास एक्सटिंक्शन के अंदर देखने के लिए नहीं मिलेगा। ओके, एल्गल ब्लूम यहाँ पर हुए थे जो कि यूट्रोफिकेशन का कारण यहाँ पर बन जाते हैं, यूट्रोफिकेशन के कारण एल्गल ब्लूम होता है। ओके, इसकी वजह से ऑक्सीजन जो है वो पूरी तरीके से खत्म हो गई थी। एल्गल ब्लूम जो है वो मेराइन इकोसिस्टम के अंदर बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड को बढ़ा देते हैं। ओके, तो यही आपको मिलेगा, यही हुआ था। ओके, इसके अलावा जो बॉटम ड्वेलर्स हैं उनमें भी परेशानी यहाँ पर देखने के लिए मिली थी। थर्ड मास एक्सटिंक्शन है और ये इसका टाइम पीरियड ये 96% सबसे बड़ा यहाँ पर था, और इसकी वजह से जो आपको देखने के लिए मिलेगा कि साइबेरिया के पास में बेसिकली एक कैटाक्लाइमिक इरप्शन यहाँ पर हुआ, जिसकी वजह से भारी मात्रा में सी ओ टू एटमॉस्फेयर में चली गई। इसके अलावा जो मिथेजेनिक बैक्टीरिया यहाँ पर हैं जो कि आपके मीथेन से यहाँ पर आपके प्रोड्यूस होते हैं, जिसको हम परमाफ्रोस्ट के कारण भी रिलीज होना यहाँ पर कहते हैं। पोटेंट ग्रीन हाउस गैस भी है। ग्लोबल टेम्परेचर बढ़ा हाइड्रोजन सल्फाइड के कारण, जो ब्लीचिंग पॉइजनस हो गया, ठीक है, ये सब कुछ प्रॉब्लम्स हैं, ओशन एसिडिफिकेशन है, ये चीज़ें देखने के लिए मिली। फोर्थ के अंदर आपको मिलेगा कि कोई क्लियर कॉज फाउंड नहीं कर पाए हैं हम, 80% स्पीसीज लॉस्ट हुई। फिफ्थ के अंदर आप देखेंगे 76% स्पीसीज लॉस्ट हुई, वोल्केनिक एक्टिविटीज, क्लाइमेट चेंज, कुछ चीज़ों का कारण यहाँ पर आपका बना। अब यहाँ पर आ रहा है सिक्स्थ मास एक्सटिंक्शन। सिक्स्थ के अंदर क्या हुआ? सिक्स्थ को देखो, पहले तो ये होलोसीन एपो के अंदर में यहाँ पर है। होलोसीन एपो लगभग आज से ग्यारह हज़ार बारह हज़ार साल पहले की बात है। होलोसीन एपो ही इस समय आपकी यहाँ पर चल रही है। ओके, और आ, आपको देखने के लिए मिलेगा कि 99% of the planet species lost हो जाएंगी have been lost in the previous five mass extinction. और होलोसीन एपो के अंदर भी आपको कुछ ऐसा ही देखने के लिए मिलेगा। इसके जो रीज़न है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये अलग हो जाता है। इसके रीज़न है anthropogenic factor like climate change and introduction of invasive alien species. दो बड़े चीज़ें आपको यहाँ पर बताई हैं, क्लाइमेट चेंज और इन्वेजिव प्लांट स्पीसीज। इन दोनों के कारण सिक्स एक्स मास एक्सटिंक्शन यहाँ पर आपका आने की संभावना बन जाती है। ओके, तो ये तो कुछ पॉइंट्स यहाँ पर हो गए जो कि आपको जनरली पता होने चाहिए। इसके अलावा आप यहाँ पर देखो कि the existential threat जो कि ड्रैगन फ्लाई के कारण फेस किया जा सकता है। अब देखो यहाँ पर कुछ बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड चीज़ें दी गई थी जो कि मैंने थोड़ी सी सिंथेसाइज किया। आपको जस्ट टॉपिक समझ में आना चाहिए कि हम बात किस चीज़ की कर रहे हैं। बायोडाइवर्सिटी लॉस्ट हो रही है, बायोडाइवर्सिटी के अंदर इसका मतलब ये है कि हमें सोसाइटी को यानी कि स्पीसीज को हेट्रोजेनिसिटी की तरफ लेकर के जाना है, ना कि होमोजेनिसिटी की तरफ। ठीक है, इन दोनों टर्म्स में यहाँ पर अंतर है। होमोजेनिसिटी कभी भी आपका बायोडाइवर्सिटी का पार्ट नहीं हो सकती, उससे आपकी बायोडाइवर्सिटी खत्म हो जाएगी। ओके, तो कुल मिला के हम हर एक एलिमेंट को कंसीडर करते हैं जब हम बायोडाइवर्सिटी की बात यहाँ पर करते हैं। हर एक एलिमेंट को कंसीडर करने का मतलब है कि ड्रैगन फ्लाई को भी हम कंसीडर करेंगे। स्पेशली ड्रैगन फ्लाई को यहाँ पर क्यों कवर किया गया है, क्योंकि ये आपका बेसिकली एक्सटेंट की कगार कगार पर है। अब कितना है कितना है नॉट इंपॉर्टेंट, ठीक है, ये आपके लिए जानना जरूरी नहीं है, बट आपको ओवरऑल पता होना चाहिए कि बायोडाइवर्सिटी लॉस हो रहा है। ओके, लाइक आईयूसीएन के हिसाब से अगर हम देखें, उन्होंने एक्सटिंक्शन ऑफ ड्रैगन फ्लाइज के ऊपर यहाँ पर बताया। इन्होंने कहा कि the number of species at the rate of extinction on the red list. अब आप देखो कि बात कर रहे हैं सिक्स्थ मास एक्सटिंक्शन की। अब टर्म यहाँ पर आ रही है आपकी एक्सटिंक्शन। एक्सटिंक्शन का मतलब है खत्म हो जाना, लुप्त हो जाना। ओके, तो लुप्त होने के बारे में हमें कैसे पता लगेगा कि कोई चीज़ लुप्त हो गई या नहीं हो गई? तो उसके लिए आईयूसीएन ने अपनी रेड लिस्ट जारी की है। वो उसके अंदर लिखता है कि भाई ये पर्टिकुलर स्पीसीज एक्सटिंक्ट हो गई है। उन्होंने बताया भी कि लगभग एक लाख बयालीस हज़ार के करीब स्पीसीज रेड लिस्ट के अंदर थी, अब हो गई हैं। ओके, और उसमें से जो है वो लगभग चालीस हज़ार जो हैं वो एक्सटिंक्शन की कगार पर यहाँ पर हैं। तो आप देख सकते हो कि ये डाटा जो है वो कितना है, चार तिया बारह, लगभग ट्वेंटी सेवन परसेंट स्पीसीज अभी तक यहाँ पर आपकी लॉस्ट हो चुकी हैं, मतलब एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं। तो आप देखो कि हम धीरे धीरे जो है वो उस तरफ जा रहे हैं और इन चीज़ों पर आपको ये थोड़ा सा ध्यान रखना है। इसके अलावा यहाँ पर लिख रहा है कि the planet is losing species at unprecedented rate. एक तो होता है बायोडाइवर्सिटी जनरेशन या रीजनरेशन या रेस्टोरेशन, दूसरी तरफ होता है उनका ख़त्म होना यानी एक्सटिंक्शन होना। तो जो जनरेशन की कैपेसिटी है वो हो गई है कम, जनरेशन का जो रेट है वो कम हो गया है, नई जो डाइवर्सिटी है वो जनरेट नहीं हो रही है, लेकिन जो लॉस है वो बहुत तेज़ी से हो रहा है। तो जस्ट ये पॉइंट को ध्यान में रखो कि the planet is losing species at a unprecedented rate. हम बहुत तेज़ी से यहाँ पर अपनी जो स्पीसीज़ है उनको यहाँ पर लॉस्ट कर रहे हैं। पिछले हज़ार सालों में ऐसा एक्सटिंक्शन कभी देखने के लिए नहीं मिला जैसा कि इस, इस डिकेड में आपको यहाँ पर देखने के लिए मिला। तो ये जो पॉइंट है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और अब ये पर्टिकुलर रिपोर्ट्स, इन्होंने कोई डाटा दिया कोई डाटा नहीं दिया, इनको जस्ट पढ़ के इग्नोर करो, ठीक है, इनको रटने की जरूरत नहीं है, ये खुद से आपको यहाँ पर लिखने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि इतना बड़ा आर्टिकल नहीं आएगा लिखने के लिए। ओके, तो इन चीज़ों को आप समझो कि एवोल्यूशन है, एक्सटिंक्शन है, ये एक ही व्हील के आप, एक ही साइकिल के दो व्हील कह सकते हो। ओके, एक तरफ एवोल्यूशन होगा, तो आपको देखने के लिए मिलेगा कि बायोडाइवर्सिटी यहाँ पर आपकी बढ़ेगी। दूसरी तरफ एक्सटिंक्शन यहाँ पर होगा तो बायोडाइवर्सिटी आपकी यहाँ पर कम होगी। तो कुल मिला के आपको ध्यान रखना है कि जो एक्सटिंक्शन का रेट है वो आपका बढ़ गया है एवोल्यूशन के रेट से। एवोल्यूशन का रेट ज़्यादा होना चाहिए था, एक्सटिंक्शन का रेट कम होना चाहिए, लेकिन ये चीज़ें पलट रही हैं। ओके, अब ये कोई एक, अ, अ, आपकी रिपोर्ट है रिलीज सिस्टम या फिर intergovernmental science policy platform for biodiversity and ecosystem services. इन्होंने 2019 में, अ, ये बताया कि current rate and scale of extinction ये अनप्रेसिडेंट है, हमने इससे पहले कभी ऐसा एक्सटिंक्शन का रेट नहीं देखा और इससे जो है वो ये सबसे ज़्यादा जो है वो ह्यूमंस की वजह से यहाँ पर हो रहा है। इन्होंने ये भी बताया कि लगभग एक मिलियन के करीब जो एनिमल स्पीसीज़ हैं, प्लांट स्पीसीज़ हैं, वो एक्सटिंक्शन को फेस करती हैं, फेस करती हैं मतलब वो एक्सटिंक्शन एक्सटिंक्ट हो जाएंगी आने वाले समय में विद इन डिकेड्स। ओके, चालीस percent of the planet's amphibian species वो थ्रेटन विद एक्सटिंक्शन है, यानी कि बस एक स्टेप पीछे हैं और, अ, जल्द ही यहाँ पर एक्सटिंक्ट हो जाएंगी। तो अब ये पॉइंट आप याद नहीं रख पाओगे ना, याद नहीं रख पाओगे तो इनको जस्ट आप समझो कि हाँ ऐसा हो रहा है और ऐसा हो सकता है। इसके अलावा living planet report 2020 world wild life fund के द्वारा रिलीज़ की जाती है, डायरेक्ट पॉइंट यहाँ पर बनता है, पूछा भी गया है। इन्होंने भी यहाँ पर बताया कि एशिया पैसिफिक के अंदर लगभग, अ, 45% ऑफ the vertebrate जो हैं वो लगभग आपके एक्सटिंक्ट होने की कगार पर हैं। इन्होंने ये भी बताया कि, अ, लगभग जो एवरेज ग्लोबल लॉस है वो 68% का यहाँ पर होगा स्पीसीज़ का। इन्होंने और भी बताया, ये रिपोर्ट जो है वो बेसिकली प्रिपेयर की जाती है बाई डब्ल्यू डब्ल्यू एफ और जूलॉजिकल सोसाइटी ऑफ लंदन के द्वारा, और इन्होंने जो है ये बताया कि 1970 से लेकर के 2016 के बीच, अ, स्पीसीज़ पर क्या असर पड़ता है और प्लेनेट, प्लेनेट पर इस चीज़ का क्या असर पड़ता है। ओके, तो लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट के अंदर इन चीज़ों की बात यहाँ पर की गई। रिपोर्ट ने यह भी ट्रैक किया कि लगभग 21,000, अ, जो पॉपुलेशन है मैमल्स की, बर्ड है, फिश है, रेप्टाइल्स है, ग्लोबली हैं, वो सब जो हैं वो आपकी ख़त्म होने की कगार पर हैं। अ, it showed, इन्होंने ये भी बताया रिपोर्ट के अंदर कि जो वर्टिब्रेट की पॉपुलेशन है वो कैरिबियन में सबसे ज़्यादा है, लैटिन अमेरिका, कैरिबियन और लैटिन अमेरिका में लगभग 94% की पॉपुलेशन है, अफ्रीका के अंदर है, फिर आपकी इस तरीके से आगे भी आपको मिल जाएगी। ये पॉइंट रखने वाले नहीं हैं तो आप इनको नहीं रटोगे। इन्होंने ये भी बताया कि इंडिया के अंदर जो लॉस होगा वो ग्लोबल एवरेज से ज़्यादा होगा, 68% स्पीसीज लॉस हो रही हैं ग्लोबल लेवल पर, इंडिया में इससे ज़्यादा होंगी। The loss could be higher than the global average in India. इन्होंने बताया कि इंडिया के अंदर 12% मैमल की स्पीसीज़ हैं वो लॉस्ट हो जाएंगी, 19% एम्फीबियन की स्पीसीज़ हैं, 3% बर्ड की स्पीसीज़ हैं, 5 डिकेड के अंदर लो-, अ, ये आपकी एक्सटिंक्ट हो जाएंगी। 0.1 मिलियन एनिमल की स्पीसीज़ हैं, अ, जो कि आपकी रिकॉर्ड की गई हैं दिसंबर 2019 तक, और उसमें से लगभग आपके 6800 वर्टिब्रेट्स हैं। मुझे पता है ये चीज़ें आपको समझ में नहीं आ रही, ना ही समझनी है भाई, ठीक है। ये तो मैं आपको बता रहा हूँ कि मैगजीन के अंदर ये सब चीज़ें दी गई थी और इस तरीके से कितनी भारी मात्रा में यहाँ पर काम किया जा रहा है अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा कि भाई इस मास एक्सटिंक्शन को रोकने की कोशिश की जाए। हम डाटा इकट्ठा कर रहे हैं इन चीज़ों के ऊपर ताकि हम आने वाले समय में इन सब डाटा सेट्स को यूज़ कर सकें मास एक्सटिंक्शन को रोकने के लिए, ओके, स्पीसीज़ के रीजनरेशन के लिए। तो ये चीज़ें आप यहाँ पर समझो कि इंडिया के अंदर इसका इंपैक्ट ज़्यादा पड़ने वाला है। इंडिया वैसे ही लो इन-, अ, अ, इनकम कंट्री है, ओके, उसके बावजूद आपको मिलेगा हमारे सराउंडिंग जो स्टेट्स हैं वो भी कुछ ज़्यादा खास नहीं है।
तो ये है कि बहुत सारी endangered, critically endangered species India के अंदर पाई जाती हैं। जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की अगर आप रिपोर्ट्स पढ़ने बैठो या फिर आपका जूलॉजिकल रिसर्च स्टडीज़ आप करने बैठो तो आपको पता लगेगा कि बहुत सारी स्पीसीज़ इंडिया के अंदर मौजूद है और उन सभी में कुछ ना कुछ चुनौतियाँ बनी हुई हैं, मतलब रेट ज़्यादा रहने वाला है। देखो यहाँ पर लिखा हुआ है, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है चार्ट। इन्होंने इसके अंदर बताया है कि ये जो आपका सिक्स्थ मास एक्सटिंक्शन है ये आपका किस कारण से होगा, इसके अंदर फैक्टर कौन-कौन से होंगे, कौन-कौन से डायरेक्ट ड्राइवर्स होंगे, किस कारण से ये होगा। अब देखो सिक्स मास एक्सटिंक्शन के अंदर कौन-कौन से जो कारण हैं वो यहाँ पर बन सकते हैं। तो डायरेक्ट ड्राइवर्स भी दिखाए हैं, इनडायरेक्ट ड्राइवर्स भी दिखाए हैं। डायरेक्ट कॉजेज में अगर हम देखें, आप इतना ज़्यादा डिटेल में मत जाइए कि ये terrestrial ecosystem, fresh water ecosystem, marine ecosystem, इन तीनों में बताया है, बट आप जस्ट इतना समझने की कोशिश कीजिए कि डायरेक्ट ड्राइवर्स मतलब जो डायरेक्ट कारण है सिक्स मास एक्सटिंक्शन के, उनमें land and sea use changes आ जाते हैं। इसका मतलब ये है कि आपने अर्बनाइजेशन का कंसेप्ट सुना होगा, वो इसके अंदर इंक्लूड हो जाता है। आपने लंबरिंग का कंसेप्ट सुना होगा, ठीक है, लॉगिंग का कंसेप्ट सुना होगा, ये सब जो है वो लैंड यूज चेंजेस के अंदर में आ जाते हैं। किसी भी तरीके से अगर आप पृथ्वी में फॉरेस्ट को क्लियर कर रहे हो या फिर किसी लैंड पैच को जो कि एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी के लिए ज़रूरी है आप उसको क्लियर कर रहे हो, तो वो आपका लैंड यूज चेंजेस में आ जाता है। ऐसे ही दूसरा जो इम्पैक्ट है वो आपका डायरेक्ट एक्सप्लोइटेशन, लाइक अभी हम भी हमने पढ़ा माइनिंग का कंसेप्ट, ओके, क्लाइमेट चेंज भी यहाँ पर आपका एक कारण बन रहा है। उसके अलावा पॉल्यूशन है, या फिर उससे अगला कारण आपको मिलेगा कि इन्वेजिव एलियन स्पीसीज के कारण भी ये चीज़ें हो रही हैं। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और निकलता है जो कि जस्ट आप जस्ट ऑब्जर्व कर, करने की कोशिश करें तो फ्रेश वाटर इकोसिस्टम और टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम के अंदर सबसे बड़ा जो कंट्रीब्यूटर है वो है आपका लैंड यूज चेंजेस। लेकिन अगर हम मेराइन इकोसिस्टम के अंदर में बात करें तो डायरेक्ट एक्सप्लोइटेशन सबसे बड़ा कारण यहाँ पर बन जाता है। ओके, देखिए इसका ये पाई, ये जो ग्राफ है बार वाला, ये बड़ा है, ठीक है, तो इसमें सबसे बड़ा कारण जो है वो डायरेक्ट एक्सप्लोइटेशन बन जाता है। डायरेक्ट एक्सप्लोइटेशन का मतलब है फिशरीज रिसोर्सेज को निकालना, जिसको कहते हैं ओवर फिशिंग। ओके, वो आप यहाँ पर करते हो। कोरल रीफ्स को नुकसान पहुँचाना है, और आप कह सकते हो कि डीप सी माइनिंग भी हो सकती है। ओके, ये सब कुछ चीज़ें हैं जो कि आपकी मेराइन इकोसिस्टम को हार्म करती है। कुछ इनडायरेक्ट ड्राइवर्स भी हैं, like demography, socio culture changes हो रहे हैं, पॉपुलेशन तेजी से बढ़ रही है, इकोनॉमिक एंड टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट के जरिए एनवायरनमेंट पर ज़्यादा फोकस नहीं किया जा सकता, अ, किया जाता, किया जा सकता तो है लेकिन किया नहीं जाता। मेराइन इकोसिस्टम के अंदर कन्फ्लिक्ट एंड एपिडेमिक्स भी यहाँ पर आपके रोल निभाते हैं। तो इस तरीके से आप देखें, लिखा हुआ है example of decline in nature, ecosystem extent and condition में लगभग 47% डिक्लाइन यहाँ पर देखने के लिए मिला। स्पीसीज एक्सटिंक्शन का रिस्क जो है वो लगभग 25% है। इकोलॉजिकल कम्युनिटीज़ का जो आप कह सकते हैं कि ये डिक्लाइन हुई है 23% से। बायोमास और स्पीसीज एबंडेंस जो है वो लगभग 82% से फॉल हुई है। ऐसे ही नेचर फॉर इंडिजीनियस पीपल, उनको भी यहाँ पर नुकसान होगा, इंडिजीनियस पीपल्स को भी यहाँ पर नुकसान होने के पूरे चांसेस हैं, इसमें कोई दो राह नहीं है। तो लिखा हुआ है ऑल परवेजिव लॉस, मतलब मास एक्सटिंक्शन तो होगा लेकिन वो हर चीज़ को इम्पैक्ट करेगा। The loss of biodiversity terrestrial ecosystem पर भी होगा, वाटर इकोसिस्टम में भी होगा, एयर इकोसिस्टम में भी होगा, हर जगह पर आपको सिक्स मास एक्सटिंक्शन का इम्पैक्ट देखने के लिए मिलेगा। हर कॉन्टिनेंट में होगा, ऐसा नहीं है जहाँ हर कॉन्टिनेंट में कोई ना कोई आपको मिलेगा कि अपनी बायोडाइवर्सिटी है उसकी, ये सब चीज़ें जो है वो आपकी मास एक्सटिंक्शन को लेकर के चलेंगी। फॉरेस्ट हों, डेजर्ट्स हों, सी फ्लोर हो, ठीक है, स्वाम्प हो, रिवर हो, कुछ भी हो, मैनग्रोव से लेकर के ओशियन, लैंड, सी सरफेस, हर चीज़ पर इसका इंपैक्ट यहाँ पर पड़ने वाला है। ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, कोई भी चीज़ इसे यहाँ पर नहीं छूटेगी, इक्वालिटी का कंसेप्ट आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। तो इतना पॉइंट आप यहाँ पर ध्यान रखो कि ये हर जगह पर होगा, ऐसा नहीं है कि हर एक ही जगह पर होगा। फिर ये थोड़ा सा डाटा की लगभग इतनी स्पीसीज थ्रेटन है, इतनी क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, ये तो है ही, ठीक है। आईयूसीएन के डाटा से हमें यही बातें पता चलती हैं। आप जस्ट कोट करो और इनको लगभग किसी भी तरीके से लिख दो, इनको बाद में लिखने की कोशिश करना, मतलब इनको कोशिश ही मत करना लिखने की कि इतनी स्पीसीज थ्रेटन यहाँ पर हो गई हैं। आपको कुछ और ना सुझा सूझे, कुछ भी अगर आपको लिखने के लिए आता है, कुछ ना सूझे, तब आप इस तरीके के पॉइंट बनाइए। और ये भी आपको याद करने की जरूरत नहीं है, आप अपनी तरफ से भी लिख सकते हो। उसके अलावा लिखा हुआ है कि एक्सटिंक्शन का जो रेट है वो आपको यहाँ पर दिखाया गया है। तो आप अगर गौर से यहाँ पर देखें, फिशरीज़ में जो चेंजेस होने शुरू हुए वो नाइनटीन नाइन्टी से हुए। आप देखो कि ओवर एक्सप्लॉयटेशन जो है आपको मेराइन रिसोर्सेज का देखने के लिए मिलेगा कि नाइनटीन नाइन्टी से जो नया टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट है ओवर फिशिंग के लिए या डिस्ट्रक्टिव फिशिंग प्रैक्टिसेस के लिए भी आप इसको कह सकते हो। आप देखो कि क्रूड ऑयल भी यहाँ पर प्रोड्यूस किया जाता है। फिर ऑफशोर आप देखो कि जो माइनिंग के प्रोजेक्ट्स हैं वो भी यहाँ पर चलते हैं। तो उन सब के कारण 1900 से लेकर के आप देखो कि ये ग्राफ जो है वो ऊपर की तरफ उठना शुरू हुआ। ऐसे ही 1800 से लेकर के आप देखो तो ये जो आपका रेप्टाइल्स है इनमें यहाँ पर एक्सप्लॉइटेशन ज़्यादा शुरू हो गया। मतलब रेप्टाइल्स की जो पॉपुलेशन है वो यहाँ पर आपकी डिक्लाइन होनी शुरू हो गई, यानी कि इनका जो एक्सटिंक्शन का रेट है वो तेज़ी से बढ़ना शुरू हो गया। ये एक्सटिंक्शन का रेट दिखाया जा रहा है कि कितनी तेज़ी से कोई स्पीसीज एक्सटिंक्ट हो रही है। ओके, तो यहाँ पर आप इन चीज़ों को देखो, लगभग 1500 एडी से लेकर के ये सब चीज़ें आपकी चल रही हैं। ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना, बट समझो चीज़ें जो हैं वो बढ़नी आपकी 1500 से शुरू हो गई थी। फिर ये दिखाया है बायोलॉजी के अंदर आपने पढ़े होंगे अलग अलग तरीके के प्लांट किंगडम होते हैं, एनिमल किंगडम होते हैं, उन सभी में अलग अलग तरीके को डिफाइन किया गया है। लाइक जिम्नोस्पर्म है, एंजियोस्पर्म है, इनकी कितनी स्पीसीज पूरी दुनिया में है, कितनी इंडिया में है, कितनी एंडेमिक हैं, कितनी थ्रेटन हो गई हैं, इतना सब डिटेल में नहीं जाना भाई, ठीक है, इतना सब डिटेल में नहीं जाना। आपको जस्ट एक, एक, एक जनरल पॉइंट में पता होना चाहिए what is this gymnosperm, what is this angiosperm, ठीक है, ये सब बायोलॉजी के कोर कंसेप्ट हैं और इनमें से आपको ऐसे कोई पॉइंट नहीं पूछे जाएंगे जो कि इस तरीके से आपको कि स्पीसीज पढ़नी है, ये सब इग्नोर मारो, ठीक है। लिखा हुआ है एंथ्रोपोजेनिक कैटालाइसिस, क्या लिखा हुआ है देखो, प्रकृति का नियम है कि आपकी अगर देखो प्रकृति ने संतुलन बनाने के लिए सारे काम किए हुए हैं, अगर स्पीसीज ज़्यादा हो जाएंगी वो अपने आप कम करेगी, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, हम प्रकृति के काम में यहाँ पर आपकी दखल देने की कोशिश कर रहे हैं। हम उस प्रोसेस को जो कि नेचुरल प्रोसेस है उसमें हम कैटलिस्ट का काम कर रहे हैं, हम उसको बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, हम रिएक्शन की स्पीड को बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। एक पूरी प्रोसेस है, अपनी प्रकृति की प्रोसेस है, उसको बढ़ाने का काम हम कर रहे हैं। तो this is called anthropogenic catalysis. अपने आप होगा जो होगा, हमें उसमें दखल नहीं देना, लेकिन हम फिर भी दे रहे हैं। क्लाइमेट चेंज कर रहे हैं, ह्यूमन इंड्यूस्ड और सारे फैक्टर्स मिल जाएंगे, डिफॉरेस्टेशन से लेकर के इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट तक सब चीज़ें मिलेंगी। साथ ही साथ इंट्रोडक्शन ऑफ इन्वेजिव स्पीसीज, ये भी हमारा ही काम है, जिसकी वजह से आपको ये चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी। तो कुल मिलाकर डाइवर्सिटी का लॉस तो देखने के लिए मिल रहा है, और ये जो है वो किसी और कारण से नहीं है, ये ह्यूमन इंटरवेंशन के कारण है। क्लाइमेट चेंज हो, चेंज इन एटमॉस्फेरिक कंपोजिशन हो यानी कि पॉल्यूशन हो, या फिर इन्वेजिव एलियन स्पीसीज को आपको स्प्रेड होना हो, वो सब हमारी वजह से है। आप आई ए एस के बारे में तो जानते ही हो ना, इन्वेजिव एलियन स्पीसीज इसको यहाँ पर कहते हैं। और इन्वेजिव एलियन स्पीसीज जो है वो आपकी इंट्रोड्यूस की, की जाती हैं आपका जो नेटिव कह सकते हैं कि एनवायरनमेंट है उसके अंदर, और वो जो आपकी जो नेटिव स्पीसीज़ होती हैं धीरे धीरे उनको ख़त्म कर देती हैं। ये जो इन्वेजिव एलियन स्पीसीज़ होती हैं ये आपकी बाहर से आती हैं, एक तरीके से आप कह सकते हैं, जैसे कि नाम से ही है एलियन, ठीक है, तो बाहर से आने वाली स्पीसीज़ होती हैं, नेटिव स्पीसीज़ नहीं होती और आने के बाद पूरे इकोसिस्टम को तबाह कर देती हैं। इंडिया में इन्होंने भारी तबाही, मतलब ग्रासलैंड इकोसिस्टम्स को तबाह किया था, और ऐसी दो ही स्पीसीज़ आपको याद रखनी है, याद रख सकते हो तो ठीक है, वाटर हाइसिंथ है एक तो, और एक आपकी प्रोस्पेरस जूरीफेरा है। ओके, तो ये दोनों की दोनों स्पीसीज जो हैं वो आपकी इन्वेजिव एलियन स्पीसीज़ के रूप में हैं। लगभग 21 कंट्रीज इन्वेजिव एलियन स्पीसीज से भारी मात्रा में प्रभावित हैं और लगभग जो इसके केसेस हैं वो आपके 70% से यहाँ पर बढ़ गए हैं 1970 से अगर हम बात करें तो। ये आपको मिलेगा कि जो इन्वेजिव एलियन स्पीसीज़ के इंट्रोडक्शन के कारण जो एंडेमिक स्पीसीज़ होती हैं, जो आपकी नेटिव स्पीसीज़ होती हैं, वो उनका डिक्लाइन देखने के लिए मिलता है। साथ ही साथ ये इनका जो स्प्रेड है वो भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर होता है। ट्रांसपोर्टेशन के ज़रिए यहाँ पर आपका इनका कह सकते हैं कि स्प्रेड यहाँ पर होता है। कोई अपनी मर्ज़ी से ना भी लाना चाहे तो भी आ जाती हैं, क्योंकि शिपिंग ट्रांसपोर्टेशन एक इंपॉर्टेंट कह सकते हैं कि ड्राइवर बन जाता है, जिसकी वजह से आपका ये जो इन्वेजिव एलियन स्पीसीज़ हैं ये ट्रांसपोर्ट करती हैं एक कंट्री से दूसरी कंट्री में। और इन सब चीज़ों के कारण आपको मैंने बताया कि प्रोसेस हो जाती है जिसका नाम है बायोटिक होमोजेनाइजेशन। उस पर्टिकुलर एरिया का जहाँ पर इन्वेजिव एलियन स्पीसीज इंट्रोड्यूस की गई है, बाकी सारी बायोडाइवर्सिटी तबाह हो जाएगी, सिर्फ और सिर्फ इन्वेजिव एलियन स्पीसीज ही वहाँ पर सर्वाइव कर पाएगी। तो वहाँ पर होमोजेनाइजेशन यहाँ पर हो जाएगा, मतलब एक ही तरीके की चीज़ होगी, हेट्रोजिनेशन नहीं होगा, अलग अलग तरीके की चीज़ें नहीं होंगी। तो ये चीज़ें डेफिनेशन दी गई है इन्वेजिव एलियन स्पीसीज की, अगर अभी तक समझ में नहीं आया तो। Invasive alien species are species whose introduction and या spread outside their natural past और present distribution threaten biological diversity. तो दूसरी जगह की बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को जहां पर भी इन्वेजिव एलियन स्पीसीज को इंट्रोड्यूस किया गया है उसका तबाह होना, इन्वेजिव एलियन स्पीसीज का लगातार बढ़ना, लोकल बायोडाइवर्सिटी का ख़त्म हो जाना, एंडे-, एंडेमिक जो स्पीसीज़ है उनका ख़त्म हो जाना, ये सब आपका इसके अंदर में आ जाता है। इन्वेजिव एलियन स्पीसीज़ आपकी प्लांट्स को इम्पैक्ट करती हैं, एनिमल्स, फंजाई, माइक्रो ऑर्गेनिज्म सभी चीज़ों को इम्पैक्ट करने का काम यहाँ पर करती हैं। तो ये आपकी इन्वेजिव एलियन स्पीसीज़ हैं और लोकल बायोडाइवर्सिटी पर अलग ही इफेक्ट डालती हैं। ऐसे ही मेराइन इकोसिस्टम के अंदर भी इन्वेजिव एलियन स्पीसीज़ होती हैं जो कि, अ, स्पेशली कोरल्स हैं या मैनग्रोव इकोसिस्टम है उनको तबाह करने का काम यहाँ पर करती हैं। तो destructive marine invasive alien species जो हैं उनको एलिमिनेट करना भी ज़रूरी हो जाता है। इन्वेजिव एलियन स्पीसीज़ बहुत तेज़ी से स्प्रेड होती हैं, मैंने बताया ग्लोबलाइजेशन के कारण ये चीज़ें यहाँ पर होती हैं और, अ, फास्टर, अ, तरीके से मतलब ये बढ़ती हैं, जिसकी वजह से इनको रेगुलेट करना भी, अ, इंपॉर्टेंट हो जाता है। और यहाँ पर आपको मिलेगा कि एशिया पैसिफिक रीजन में स्पेशली बहुत तेज़ी से यहाँ पर ये फैली हैं। वाइल एग्रीकल्चर इंटेंसिव एरियाज़ या urban clusters are usual victims, मतलब जितने भी एग्रीकल्चर एरियाज़ हैं उनमें स्पेशली वहाँ पर फैलती है। ओके, क्योंकि आप देख सकते हो कि सच अटैक जो हैं वो आपके आइलैंड में भी हो सकते हैं या फिर कोस्ट लाइन के, जहाँ पर भी बायोडाइवर्सिटी ज़्यादा होगी वहाँ पर ये फैलने की कोशिश करेगी अपना आधिपत्य जमाने के लिए। यही प्रकृति का जो है वो सिद्धांत है। तो इन्वेजिव एलियन स्पीसीज का भी यही किस्सा यहाँ पर रहता है। लोकल लाइवलीहुड को भी थ्रेट करेगी। अरे भाई लोकल बायोडाइवर्सिटी खत्म हो गई तो, अ, जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं वो भी तो इंपैक्ट होंगी। ठीक है, सब लिंक यहाँ पर होता है चीज़ें। फ्रेश वाटर इकोसिस्टम के अंदर भी आप देखो कि ये चीज़ें चलती रहती हैं। कितनी परसेंट है नॉट इंपॉर्टेंट बट है। ओवर फिशिंग है, पॉल्यूशन है, पॉल्यूशन आप वाटर पॉल्यूशन काउंट कर सकते हो, यूट्रोफिकेशन की प्रॉब्लम्स हैं और एल्गल ब्लूम की प्रॉब्लम्स हैं, काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हैं, ओशन एसिडिफिकेशन की प्रॉब्लम्स हैं। ओके, तो ये सब मेराइन इकोसिस्टम की कुछ प्रॉब्लम है जिनकी वजह से ये चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं और invasive alien species marine ecosystem में भी होती हैं। ओके, तो ये जो आपकी इन्वेजिव एलियन स्पीसीज़ के हाईलाइट को यहाँ पर असेसमेंट किया गया, उसका भी इंट्रोडक्शन किया गया और इन्होंने भी बताया कि there is also increasing evidence that marine invasive alien species जो हैं वो भी आपका भारी मात्रा में कंस्टिट्यूट कर रही हैं इस चीज़ को लेकर के। तो अब बात करते हैं मास एक्सटिंक्शन की, ठीक है। अब मेन चीज़ यहाँ पर आई, अभी तक जितना पढ़ा वो सब मास एक्सटिंक्शन के अंदर में ही यहाँ पर आ जाता है। सारी एविडेंस, सारी कैलकुलेशन जो हमने पढ़ी, सारे कॉजेज, सारे इम्पैक्ट, जो जो चीज़ें इसके ड्राइवर हो सकती नहीं, सभी के सभी आपके विटनेसिंग कर रहे हैं। सिक्स्थ मास एक्सटिंक्शन आने वाला है। तो इन चीज़ों को यहाँ पर आपका बताया गया है कि जो आपका मास एक्सटिंक्शन है वो इस तरीके से ही होगा, जितनी भी प्रॉब्लम्स थी उनकी वजह से ये चीज़ें होंगी। इस पूरे आर्टिकल को इग्नोर मारिएगा। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि half of the all species ये आपकी पोल्स की तरफ को मूव कर रही है। देखो क्लाइमेट चेंज हो रहा है तो ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है तो ट्रॉपिक्स का जो टेम्परेचर है, जो ट्रॉपिकल एरियाज़ हैं, आपके ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, कैप्रिकॉर्न के बीच के एरियाज़ हैं, उनका टेम्परेचर बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। आप आज ही देख लो, यहाँ बैठे हो मार्च में भी इतनी गर्मी पड़ रही है, टेम्परेचर बहुत तेज़ी से यहाँ पर आपका बढ़ रहा है। टेम्परेचर बढ़ना स्पीसीज़ के लिए ख़तरनाक हो सकता है जो कि एक पर्टिकुलर टेम्परेचर रेंज में ही सर्वाइव कर पाती हैं। तो वो अपने टेम्परेचर रेंज को हासिल करने के लिए ऐसे टेम्परेचर रेंज में भागने की कोशिश करेंगी जिसको कहते हैं आपका माइग्रेशन, ठीक है, वो करने की कोशिश करेंगी जहाँ पर उनको रहने में आसानी हो। एडेप्टेशन में टाइम लगता है, एडेप्टेशन में टाइम लगता है, एक समय लगेगा जब स्पीसीज़ में एडेप्टेशन होने की पावर आ जाएगी, लेकिन इतनी जल्दी ये सब चीज़ें नहीं होती। तो ये माइग्रेशन चीज़ यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल रही है। स्पीसीज़ पोल्स की तरफ को मूव कर रही हैं, हायर एलिवेशन की तरफ को मूव कर रही हैं। कोई फुटहिल्स पर रहती हैं तो वो ऊपर की तरफ जाने की कोशिश कर रही हैं, क्यों? क्योंकि टेम्परेचर उनको सुटेबल नहीं मिल रहा, उनको बहुत ज़्यादा हीट जो है वो यहाँ पर महसूस हो रही है due to the climate change. Okay, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पर याद रखना। स्पीसीज जो है वो पोल्स की तरफ को मूव कर रही हैं या फिर हायर एलिवेशन की तरफ को यहाँ पर जा रही हैं। और ये रेट भी दिया है कि कितनी स्पीड से ये आपकी ट्रैवल कर रही है स्पीसीज। मतलब एक दस साल की अगर हम बात करें तो एक स्पीसीज जो है वो लगभग 59 किलोमीटर दूर हो जा रही है अपने पिछले हैबिटेट से, ठीक है। तो ये पॉइंट याद रखो। उसके अलावा लिखा है कि द ऑनगोइंग मास एक्सटिंक्शन, ये पिछले मास एक्सटिंक्शन जो हुए पाँच उनसे डिफरेंट है। जो पिछले थे वो आपके किसी ना किसी तरीके से प्लेनेट के वार्मिंग के कारण हुए, आइस एज के कारण हुए, कुछ में वॉल्केनिक इरप्शन हुआ, कुछ का कारण नहीं पता। लेकिन जो करंट वाला यहाँ पर होगा वो आपका एक ही अ, अ, कारण से यहाँ पर होगा, वो है आपका होमोसेपियंस और अस, यानी ह्यूमन बीइंग, और इसी को कहते हैं एंथ्रोपोसीन, ठीक है। एंथ्रोपोसीन यहाँ पर लिखा हुआ है ना वर्ड, ये रहा द एंथ्रोपोसीन. एंथ्रोपोसीन वर्ड का मतलब ये होता है, एंथ्रोपो मतलब ह्यूमन और सीन मतलब एरा, ठीक है। इस टाइप की चीज़ें यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेंगी। एंथ्रोपोसीन एपो यहाँ पर शुरू हो गई है, इसको एपो कहोगे आप तो ज़्यादा सही रहेगा, ठीक है। जैसे होलोसीन यहाँ पर आपकी चल रही थी, देखो होलोसीन जो है वो ऑफिशियली चलती है। मैं एक चीज़ ये रही आपकी जो जियोलॉजिकल टाइम स्केल है वो आपकी इस तरीके से चलती है। यहाँ से आपका पृथ्वी एवोल्यूशन शुरू हुआ, अलग अलग चीज़ें यहाँ पर पैदा हुई, रेप्टाइल्स आए वगैरह वगैरह चीज़ें आई। अभी आप देखो तो एरा, एरा के अंदर पीरियड, पीरियड के अंदर एपो, एपो के अंदर एज, ठीक है, ये सब चीज़ें आपकी चलती रहती हैं। अब एंथ्रोपोसीन एपो क्या है, तो अभी जो रिसेंट में हम यहाँ पर जी रहे हैं, रिसेंट में हम जी रहे हैं होलोसीन एपो के अंदर, याद रखना इस चीज़ को। होलोसीन एपो को शुरू हुए लगभग 12,000 साल या फिर 11,000 साल भी देखने के लिए मिलते हैं। अप्रोक्सीमेटली आप इतना यहाँ पर कंसीडर करके चलो कि इतना यहाँ पर होता है। अभी तक ये चल रही है ऑफिशियली अगर हम बात करें, लेकिन अनऑफिशियली अगर हम बात करें तो हम नाइनटीन नाइन्टीज़, सॉरी, नाइनटीन नाइनटी फिफ्टीज़ से आप, अ, समझो या फिर एटीन फिफ्टीज़ से आप समझो, इसके ऊपर भी डिबेट चल रही है कि अनऑफिशियली एंथ्रोपोसीन कब से शुरू हुआ। तो न, कुछ कहते हैं नाइनटीन फिफ्टी से शुरू हुआ, कुछ कहते हैं एटीन फिफ्टी से शुरू हुआ जब से इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन यहाँ पर हुआ है, कुछ कहते हैं नाइनटीन फिफ्टी से इकोनॉमिक एक्टिविटीज तेज हुई हैं, बहुत सारी कंट्रीज़ को आज़ादी भी मिली है तो उन-, उन्होंने भी इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन यहाँ पर किया है, कुछ डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं वो भी यहाँ पर उभर करके आई हैं। तो मेन जो एंथ्रोपोसीन एपो है वो आपकी नाइनटीन नाइन्टी से शुरू हुई, लेकिन कुछ यहाँ पर कहते हैं कि इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के साथ ही हुआ। खैर ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना, आप नाइनटीन फिफ्टीज़ को यहाँ पर याद रख सकते हो क्योंकि मेजरली जो है लोग उसी चीज़ पर सहमत हैं। तो यहाँ पर ये याद रखो कि इस समय एंथ्रोपोसीन यहाँ पर शुरू हो गया। अब ये सब पेड कोर्स का ही स्लाइड्स हैं, ठीक है, अभी सब कुछ तैयार नहीं है, बार बार ऐसे ही लगता है कि हो जाएगा। The Anthropocene is functionally and strategically distinct from Holocene. ये मैंने आपको बता दिया कि ये आपका होलोसीन से जो है वो डिफरेंट है, जो आप, uh, uh, नहीं, uh, यहाँ पर ऑफिशियल और अनऑफिशियल वाला जो कंसेप्ट था उस चीज़ को यहाँ पर करने की बात है। होलोसीन के अंदर जो चीज़ें यहाँ पर चल रही थी, एंथ्रोपोसीन के आने के बाद वो चीज़ें और ज़्यादा बढ़नी शुरू हो गई। आप जियोलॉजिकल टाइम स्केल को इस तरीके से यहाँ पर देख सकते हो, ये जो आपकी ब्लैक लाइन है इसके बाद का जो एपो है वो कंसीडर किया जाता है एंथ्रोपोसीन। ये अनऑफिशियल है लेकिन हम इसको यूज़ करेंगे, ठीक है, हम अपने एसे में यूज़ करेंगे, हम अपनी राइटिंग्स में इस वर्ड को यूज़ करेंगे, ठीक है। नाइनटीन फिफ्टीज़ का पॉइंट आप यहाँ पर याद रखोगे, उससे पहले आपका होलोसीन यहाँ पर चल रहा था। तो ये जो एंथ्रोपोसीन नाम की टर्म है 2000 में कॉइन की गई थी, अ, ये आपको यहाँ पर नाम मिल जाएंगे किसने इसको कॉइन किया, और इन्होंने बताया कि इस टर्म का मतलब क्या है। इस टर्म का मतलब ये है कि जो प्रेजेंट जियोलॉजिकल टाइम इंटरवल है ये ह्यूमन एक्टिविटीज़ के कारण इन्फ्लुएंस है। ह्यूमन एक्टिविटीज़ ने अर्थ की प्रोसेसेस और कंडीशंस को अल्टर कर दिया है, उसको चेंज किया है, तो इसीलिए अब जो है जो एपो चल रही है वो एंथ्रोपोसीन एपो यहाँ पर है। ओके, ये पॉइंट आप यहाँ पर ध्यान में रखो। लिखा हुआ है there are two signs that occur before the extinction phase set in. देखो दो, दो मार्कर यहाँ पर दिए हैं, दो मार्कर, एक, अ, ऐसे मार्कर जो कि आपको बताते हैं कि आप सिक्स्थ मास एक्सटिंक्शन की तरफ जा रहे हो। पहला ये है कि लॉस इन पॉपुलेशन, जो आपकी स्पीसीज हैं, डाइवर्सिटी है, उसमें लॉस देखने के लिए मिल रहा है। साथ ही साथ जो डिस्ट्रीब्यूशन एरियाज हैं वो भी श्रिंक हो रहे हैं। कोई पर्टिकुलर स्पीसीज किसी रेंज में रहती है लेकिन अब वो रेंज उसके लिए नहीं अवेलेबल हो रही है। तो ये बताता है कि ह्यूमंस के अलावा जितनी भी सारी स्पीसीज हैं ये सिक्स्थ मास एक्सटिंक्शन की तरफ यहाँ पर जा रही हैं। आप देख सकते हो एक होता है जियोलॉजिकल मार्कर, इसको जियोलॉजिकल मार्कर गोल्डन स्पाइक भी कहते हैं। ये, ये, ये बायो मार्कर की तरह वर्क करते हैं। ये बताते हैं कि एक एपो जो है वो किस तरीके से यहाँ पर डिफाइन हुई है। देखो होलोसीन का मतलब था कि मॉडर्न सिविलाइजेशन यहाँ पर हुई है। अगर आपसे कहें कि होलोसीन एपो चल रही है तो इसका मतलब ये था कि जब होलोसीन की शुरुआत यहाँ पर हुई थी उस समय आपका मॉडर्न सिविलाइजेशन जो है वो पैदा हुई थी। दूसरा है domestication of animals and plants यहाँ पर शुरू हुआ था उस समय। एस्टेब्लिशमेंट ऑफ एग्रीकल्चर स्टार्ट हो गई थी दस हज़ार साल पहले। ओके, पूरी दुनिया के किसी ना किसी हिस्से में ये सब चीज़ें हुई थी और हमने कहा कि भाई नई एक एपो का शुरुआत हुआ है, एक नया युग का शुरुआत हुआ है जिसको हमने होलोसीन एपो यहाँ पर कहा। लेकिन अब देखो, अब साइंटिस्ट कह रहे हैं एंथ्रोपोसीन एपो शुरू हो गई है। क्यों कह रहे हैं? क्योंकि हम जो हैं वो आर्टिफिशियल रेडियो न्यूक्लियाई, मतलब हम आर्टिफिशियली रेन कराने की कोशिश यहाँ पर कर रहे हैं। हम जो है वो सॉइल इरोजन के रेट को कम नहीं कर पा रहे हैं, सॉइल इरोजन बहुत तेज़ी से यहाँ पर हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग यहाँ पर हो रही है, वाटर राइज हो रहे हैं, पीएच जो है वो डिक्लाइन हो रहा है, यानी ओशन एसिडिफिकेशन यहाँ पर बढ़ रहा है, एक्सटिंक्शन रेट बहुत तेज़ी से यहाँ पर बढ़ रहा है, ongoing conversion of forest, forest मतलब डिफॉरेस्टेशन का जो रेट है वो भी तेज़ी से बढ़ रहा है, लैंड डिग्रेडेशन भी बहुत तेज़ी से यहाँ पर हो रहा है। ये सभी कारण दिखाते हैं कि भाई अब होलोसीन नहीं बचा, होलोसीन खत्म हो गया, अब एंथ्रोपोसीन का समय चल रहा है। ठीक है, तो अगर आपसे ऐसे वैसे लिखने के लिए आए तो आराम से लिख पाओगे, अब कोई दिक्कत इसके अंदर नहीं पड़ेगी। बस इतना आपको यहाँ से पढ़ना था। उसके बाद आगे चलें, लिखा हुआ है ऑर्गेनिक बूस्ट। और देखो सारी दुनिया यहाँ फोकस कर रही है कि भाई ऑर्गेनिक फार्मिंग को बढ़ावा दिया जाए। ऑर्गेनिक फार्मिंग वही है आपका बायो, जो आपके पेस्टिसाइड्स हैं इन सबका यूज़ किया जाए, बायो फर्टिलाइजर्स का यूज़ किया जाए, नैनो फर्टिलाइजर्स का यूज़ किया जाए, नैनो लिक्विड फर्टिलाइजर का यूज़ किया जाए, केमिकल फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड्स का यूज़ ना किया जाए। ओके, इस चीज़ के ऊपर हमारा फोकस चल रहा है। कुल मिला के बात यह है, मैंने आपको फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पहले भी बताया। फार्मर प्रोड्यूसर्स ऑर्गेनाइजेशंस फार्मर की ही एक ऑर्गेनाइजेशन है, मतलब इसमें इंडिविजुअल फार्मर्स आकर के कलेक्टिवली यहाँ पर आपके इकट्ठे होते हैं और अपने जो मुद्दे हैं वो साथ में सुलझाने की कोशिश करते हैं। मान लो बैंक से लोन लेने जाना है, फिर वही बात, एक फार्मर जाएगा तो उसको टरका करके वापस भेज देंगे। लेकिन जब एक ग्रुप जाएगा, एक ग्रुप का रिप्रेजेंटेटिव जाएगा, या फिर एक आप समझो पाँच छः लोग जाएंगे, ग्रुप में जाएंगे, तो उनको यहाँ पर आपके लोन की सुविधा अवेलेबल कराई जाएगी। तो ये आपको मिलेगा कि फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन के जरिए हम ऑर्गेनिक फार्मिंग के इनिशिएटिव जो हैं उनमें यहाँ पर आपकी बढ़ोतरी कर सकते हैं। और जो चुनौतियाँ ऑर्गेनिक फार्मिंग को बढ़ावा देने में आ रही हैं, जैसे मार्केट अवेलेबिलिटी नहीं हो पाती, ऑर्गेनिक फार्मिंग कर ली, ऑर्गेनिक चीज़ों को बेचोगे कहाँ, प्राइस ज़्यादा तो रखने पड़ेंगे, ऑर्गेनिक है चीज़, ओके, प्राइस तो ज़्यादा रखने पड़ेंगे, खरीदेगा कौन, ठीक है। तो जो लोग खरीदने हैं उनको मार्केट अवेलेबल होना चाहिए, बेचने वालों को भी मार्केट अवेलेबल होना चाहिए, तो उसको देखते हुए ये सब काम करने की कोशिश हो रही है। अब इसके अंदर हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, लेकिन हम जो है कुछ पॉलिसीज़ हैं, सपोर्ट जो कि ऑर्गेनाइजेशंस या फिर सरकार अवेलेबल करा रही है, उनको देखने की कोशिश यहाँ पर करेंगे। फार्मर जो हैं वो आपके फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन को सेटअप करते हैं। कुछ नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, कुछ आपके प्राइवेट फर्म्स हैं, रिसर्च बॉडीज़ हैं, कोऑपरेटिव हैं, ये भी वर्क कर रहे हैं इस चीज़ में कि भाई कि कितना फ़ायदा है फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन को सेटअप करने में। उसके अलावा the policy and procedure guidelines भी यहाँ पर इशू की गई हैं यूनियन एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के द्वारा 2013 में इस चीज़ को यहाँ पर रिलीज़ किया गया कि फार्म क्लस्टर अगर आप बनाते हो, फार्मर्स को मोबिलाइज करते हो, उनको आइडेंटिफाई करते हो रिसोर्सेज को, ओके, और अगर आप ये सब काम करते हो तो उसमें बेनिफिट कितना है, ये सब चीज़ें इसके अंदर में यहाँ पर बताई गई। इसके अलावा अगर हम देखें कि बहुत सारे डाउट भी उठे कि भाई ये फार्मर क्लस्टर बनाओगे या फिर फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन बनाओगे तो इनकी कैपेसिटी पर भी डाउट यहाँ पर उठे। The organic sector in the country is not growing at the desired pace, लिखा हुआ है साफ साफ कि जो ऑर्गेनिक सेक्टर है वो इतनी तेज़ी से यहाँ पर नहीं बढ़ रहा है, इसलिए ये जो ग्रुप्स यहाँ पर बन रहे हैं कि इनका कोई ज़्यादा फ़ायदा यहाँ पर नहीं है। इन्होंने इस बात को यहाँ पर कहा, लेकिन हमारे लिए ये एग्जाम में लिखने लायक चीज़ नहीं है। हमें बेहतरीन चीज़ें लिखनी है जो कि आपकी सरकारें भी प्रमोट कर रही हैं। गवर्नमेंट इस टाइम इन चीज़ों को प्रमोट कर रही है, तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें फेवर में लिखनी है। एट द एंड हम इतना ही कह सकते हैं कि ऑर्गेनिक फार्मिंग अच्छी है, अच्छी है तभी तो पूरी दुनिया फोकस कर रही है। हमें फूड सिक्योरिटी हासिल करनी है और बिना केमिकल के हेल्थ इंपैक्ट भी यहाँ पर कम करना है, तो ऑर्गेनिक फार्मिंग तो अच्छी है, लेकिन कुछ चैलेंजेस जो हमेशा रह जाते हैं उनको लिख करके बातों को ख़त्म करना है। ओके, सेंटर ने भी यहाँ पर कहा है कि हम एफ पी ओ यहाँ पर बनाएंगे और एफ पी ओ के लिए आप देखो कि लगभग 200 ऐसे ग्रुप यहाँ पर हैं भी। सरकार ने यह भी कहा है कि formalisation O and promo formation and promotion of ten thousand farmer producer organisation, तो दस हज़ार फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन बनाने का भी वादा सरकार ने यहाँ पर किया है। डेट दी गई है दो हज़ार सत्ताईस अट्ठाईस तक की, ठीक है। उसके अलावा इनमें से जो एक परसेंट है वो ऑर्गेनिक भी होंगे, ये बात भी यहाँ पर बताई है। मतलब जितने भी फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन बनाएंगे उनमें मैक्सिमम कोशिश करी जाएगी कि ऑर्गेनिक फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन ही यहाँ पर आपकी रहें। ओके, उसके अलावा micro food processing enterprises schemes भी यहाँ पर चल रही हैं, जिसको पूरा नाम इसका ये है आपका PM formalisation of micro food processing enterprises scheme. और इसमें जो आपका फूड प्रोसेसिंग सेक्टर है उसको मजबूत करने की बात है और इसमें भी आपका जो एफ पी ओज है उनका रोल यहाँ पर रहेगा। इसके अंदर वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट एक कंपोनेंट के रूप में यहाँ पर है। इस प्रोडक्ट के जरिए, इस कंपोनेंट के जरिए फार्मर जो हैं वो अपने प्रोक्योरमेंट बेनिफिट्स को अपना सकते हैं। ओके, ये चीज़ें हैं। लेकिन आप देखो but these do not suffice, कुछ प्रॉब्लम्स तो हैं, नए एफ पी ओज यहाँ पर आएंगे तो एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी एक डेडिकेटेड यहाँ पर होनी चाहिए जो कि उस कंसेप्ट को कंसेप्चुलाइज कर सके, मतलब एफ पी ओ के कंसेप्ट को कंसेप्चुलाइज कर सके, वर्किंग कैपिटल अवेलेबल कराए, training, technology, market linkages, public procurement, okay, इन सब चीज़ों पर ध्यान देने की कोशिश करें। कितना अच्छा सुझाव यहाँ पर दिया गया है। ओके, आप इस सुझाव को यहाँ पर याद कर सकते हो और लिख भी सकते हो। उसके बाद यहाँ पर ये रिपोर्ट रिलीज़ की गई, down to earth C S C की अपनी रिपोर्ट है, स्टेट ऑफ इंडियाज़ एनवायरनमेंट। हर साल ये रिपोर्ट यहाँ पर रिलीज़ की जाती है, state of India's environment. Okay, तो 2022 की रिपोर्ट ये यहाँ पर है और ये रिपोर्ट मार्केट में आप देखो तो चार सौ रुपये की मिलेगी, या फिर आप ऑनलाइन ऑर्डर करोगे तो चार सौ रुपये की मिलेगी, लेकिन आपको इसको खरीदने की ज़रूरत नहीं है। इसके अंदर जैसे तो मेन मेन पॉइंट यहाँ पर निकलते हैं उनको मैंने कंपाइल कर लिया है, ठीक है, कंपाइल कर लिया है। कुल मिला के आठ या दस स्लाइड्स ही यहाँ पर निकलती हैं और वो जो आठ दस स्लाइड्स हैं वो आपको डाउन टू अर्थ इसमें यहाँ पर कवर कराई जाएंगी क्योंकि इनकी वेबसाइट से उठाई गई हैं। ओके, ये फरवरी 2022 के हैं, ये अपलोड कर दिए गए हैं और ये जो आपको इंडियाज़ एनवायरमेंटल मिलेगी ये आपको मार्च की में मिलेगी, जो कि अभी कुछ दिन बाद अपलोड होगी, ठीक है।
तो जब अपलोड हो जाए तो आप इसको यहाँ पर देख सकते हो। फरवरी वाली आप देख सकते हो, वो अपलोड कर दी गई है, उसमें भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपके कवर किए गए हैं। उसके बाद लिखा हुआ है ग्राउंड वाटर। ग्राउंड वाटर से रिलेटेड कुछ फैक्ट दिए गए हैं, क्योंकि नाम ही आर्टिकल का फैक्ट शीट है। लिखा हुआ है स्ट्रेस साइनिंग, पूरी, पूरे वर्ल्ड का मैप यहाँ पर दिया गया और उस मैप के अंदर बताया गया है कि ग्राउंड वाटर एक्सट्रैक्शन जो कंट्रीज़ हैं जहाँ पर एक्सेसिव ग्राउंड वाटर निकाला जाता है, एक्सट्रैक्ट किया जाता है, वो कंट्रीज़ कौन कौन सी हैं। तो जितना डार्क कंट्री उतना ज़्यादा एक्सप्लोइटेशन यहाँ पर किया जाता है। इंडिया देखो लाल रंग का कंट्री है, इंडिया से ज़्यादा लाल रंग कंट्री कोई नहीं है। यूएस भी है, अलास्का भी दिया गया है, और भी कुछ कंट्रीज़ जो यूरोप की आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। कुछ कंट्रीज़ हैं जो कि आपको इस पार्ट की देखने के लिए मिल जाएंगी। ओके, यहाँ पर सभी में आपको ओवर एक्सप्लोइटेशन की कंडीशन देखने के लिए मिल रही हैं। स्पेशली इंडिया और पाकिस्तान भी इसके अंदर में इंक्लूड हो जाते हैं, बांग्लादेश भी इसके अंदर में आ ही रहा है। ओके, तो ये कुछ कंट्रीज़ हैं जहाँ पर भारी मात्रा में एक्सप्लोइटेशन किया जा रहा है। देखो दुनिया की अगर हम top five ground water extracting countries को उठा लें, दुनिया की top five ground water extracting countries को उठा लें, तो उसमें से तीन कंट्रीज जो हैं वो एशिया के अंदर मौजूद हैं। ओके, इंडिया उसमें से आ जाता है और इंडिया जो है वो लीड कर रहा है लिस्ट को, सबसे ऊपर आ रहे हैं हम ग्राउंड वाटर एक्सट्रैक्टिंग के में। ओके, तो ये चीज़ें काफ़ी ज़्यादा खतरनाक हो सकती हैं। At least ten states in the country have, at least ten states in the country have districts जिसमें कि ग्राउंड वाटर को आपका ओवर एक्सप्लोइट किया जाता है। तो ऐसा सब डाटा रखने की जरूरत नहीं कि आप मैप बना रहे हो बैठ करके, ये जो ऊपर की लाइन है ये सफिशिएंट है, इसको याद रखने की कोशिश की जानी चाहिए। इसके अलावा देखो लिखा हुआ है मिसलीडिंग पिक्चर। इंडिया का जो ओवरऑल स्टेज है ग्राउंड वाटर एक्सट्रैक्शन का, वो आपका यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा कि ग्राउंड वाटर रिचार्ज से के कंपैरिजन में यहाँ पर आपको दिखाया गया है। ये जो आपका ब्लू कलर का बार यहाँ पर है, ये आपको दिखाया गया है कि हमारे पास कितना री एक्सट्रैक्टेबल ग्राउंड वाटर रिसोर्सेज मौजूद थे, ठीक है, मतलब कितना पानी मौजूद है ग्राउंड वाटर के अंदर। दूसरे तरफ जो रेड कलर के हैं वो दिखाए गए हैं कि एक्सट्रैक्शन कितना किया गया है। तो देखो लगभग 2004 में 58% एक्सट्रैक्ट किया जाता था और आज जो है जितना अवेलेबल है उसका 62% एक्सट्रैक्ट किया जाता है। मतलब ग्राउंड वाटर जितना है उसका 62% हम निकाल लेते हैं। अब सोच रहे होगे कि 53% यहाँ निकाल लिया, फिर जो है ये आपका इतना सारा कैसे बच गया, ठीक है भाई निकाल लिया हमने, लेकिन रीजनरेशन भी तो कोई चीज़ होती है। ग्राउंड वाटर मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस का नाम सुना है, ground water resource management, okay, उसके जरिए आपका वाटर को स्टोर करने की कोशिश की जाती है, ग्राउंड वाटर की टेबल को मैनेज करने की कोशिश की जाती है। ऊपर से बारिश भी होती है तो लीचिंग वगैरह के जरिए वाटर ग्राउंड वाटर में फिर से पहुंच जाता है, आपकी वाटर टेबल ऊपर उठ जाती है, जिसकी वजह से आपको अगले साल ग्राउंड वाटर एक्सट्रैक्शन की परमिशन मिल जाती है। अदरवाइज तो आपके पास ग्राउंड वाटर आपका खत्म हो जाता, ठीक है। तो ये चीज़ें आपकी समझ में आनी चाहिए थोड़ी सी। उसके बाद दिखाया गया है ग्राउंड वाटर साइकिल, सबसे ज़्यादा रिचार्ज कहाँ से होता है, तो मानसून सीजन के दौरान जो रेनफॉल होती है उससे लगभग सत्तावन परसेंट पानी वापस ग्राउंड वाटर में चला जाता है। उसके अलावा आपका देखो तो नॉन मानसून के सोर्सेज के जरिए नाइनटीन परसेंट, अदर सोर्सेज जो मानसून सीजन के जरिए हैं वो आप वाटर शेड मैनेजमेंट के ज़रिए कर सकते हो इन चीज़ों को। सत्रह परसेंट और साथ में जो रेनफॉल है जो नॉन मानसून सीजन में होती है उसके कारण भी कुल मिला के ग्राउंड वाटर का रिचार्ज यहाँ पर कर लिया जाता है। कुछ आपकी नेचुरल प्रैक्टिसेस के ज़रिए, कुछ सरकार या फिर जो कुछ एन जी एन जी ओज वगैरह हैं वो इन चीज़ों में मदद करते हैं। खर्च कहाँ किया जाता है, ठीक है, रिचार्ज हो गया, भर गया आपका ग्राउंड वाटर, उसको खर्च कहाँ किया जाता है, तो जितना भी ग्राउंड वाटर निकाला जा रहा है उसका 89% एग्रीकल्चर में खर्च किया जा रहा है, साफ साफ लिखा हुआ है। 11% इंडस्ट्रियल डोमेस्टिक कंजम्पशन के लिए हो रहा है। तो चिंताएँ यहाँ नहीं है 11% में, चिंताएँ यहाँ हैं 89% में। इरिगेशन फैसिलिटी भी अवेलेबल करानी है, ओके, फार्मर्स की सस्टेनेबिलिटी को भी बनाए रखना है। तो चिंताएँ तो ये हैं, तो सरकार किस लिए है, और इसीलिए तो है कि इन चिंताओं को ख़त्म करे, वरना सरकार किस काम की, आम आदमी के बराबर हो जाएगी। ओके, तो ये सब चीज़ें आपको मिलेंगी। ये आपको ग्राउंड वाटर एक्सट्रैक्शन मैप मिल जाएगा इंडिया का, अगर आपको आसानी से अवेलेबल नहीं होता है तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो या फिर पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, नीचे से आपको मिल जाएगी। तो आप देखो कुछ इलाके हैं जो पूरे रेड कलर में दिखाए गए हैं, भारी मात्रा में ग्राउंड वाटर एक्सप्लोइटेशन है। पंजाब है, देख रहे हो कितना लाल दिया गया है, हरियाणा है, राजस्थान दिया गया है। ओके, तो इन सभी में लगभग 50% से ज़्यादा ग्राउंड वाटर का एक्सट्रैक्शन जो है वो यहाँ पर आपका किया जा रहा है। नॉर्थ ईस्ट के अंदर भी आपको काफ़ी चीज़ें देखने के लिए मिल जाएंगी और ये चीज़ें आपको इस तरीके से यहाँ पर ध्यान रखनी है। रेड कलर के आवर आपको ओवर एक्सप्लोइटेड एरियाज़ यहाँ पर नज़र आते हैं और ये चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। Share of monitoring wells that reported fall in the, ठीक है, छोड़ो इन चीज़ों को, ठीक है, मतलब कुल मिला के ये रेड एरिया नो आपका जो नॉर्थ वेस्ट वाला रीजन है इंडिया का, वहाँ पर एक्सप्लोइटेशन ज़्यादा है और कुछ हद तक आपको मिलेगा यहाँ इस रीजन में भी ज़्यादा एक्सप्लोइटेशन देखने को मिल रहा है। ये रीजन रेन शेडो में पड़ता है, इस वजह से यहाँ पर आपकी इरीगेशन फैसिलिटीज़ अवेलेबल करानी पड़ती हैं, वरना मानसून रेन से ही काम हो जाता है। ओके, तो ये चीज़ें आपको मिलेंगी। उसके अलावा ये भी दिया है कि 2004 में ओवर एक्सप्लोइटेड एरिया जो हैं वो 15% थे, लेकिन अब बढ़ के 16% यहाँ पर हो गए हैं। तो 1% बढ़ा है। अब आप सोच रहे हो कि 1% तो बहुत कम है, भाई उस हिसाब से देखो कि कितना ग्राउंड वाटर यहाँ पर किया जा रहा है एक्सट्रैक्ट, ठीक है, उसका उसका आपको यहाँ पर बता रहे हैं। तो ग्राउंड वाटर मान लो यहाँ पर 10 लीटर ही निकाला जाता था, 10 लीटर नहीं, इसको 100 लीटर मानो, ठीक है, तब उसमें से सिर्फ 15 लीटर ही है वो इस तरीके से होता था। अब अब ग्राउंड वाटर जो है वो 200 लीटर एक्सट्रैक्ट किया जाता है, तो अब 200 का 16% निकालोगे तो आपको पता लगेगा कि भाई लगभग 32 के करीब यहाँ पर आपका लीटर ग्राउंड वाटर जो है वो ओवर एक्सप्लोइट यहाँ पर किया जा रहा है। तो ऐसा सब डाटा में वैसे घुसने की ज़रूरत नहीं है, बट ये चीज़ें हैं कि ग्राउंड वाटर एक्सट्रैक्शन एक बड़ी प्रॉब्लम है और इसको सॉर्ट करने की ज़रूरत यहाँ पर आपको पड़ने वाली है। ये लास्ट स्लाइड है, down to earth से काफ़ी चीज़ें यहाँ पर कवर कर ली गई हैं और दो इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जो कि इस मैगजीन के अंदर ज़्यादा डिटेल से कवर नहीं किए गए थे, इसीलिए मैंने उनको जो है वो इग्नोर किया है और वो मैं इनको आपको मार्च वाली इसमें कवर कराऊंगा। पहला जो है वो आपको आईपीसीसी की सेकंड रिपोर्ट रिलीज़ की गई और दूसरी जो चीज़ है वो है आपकी यूएन एनवायरमेंटल असेंबली की फिफ्थ मीटिंग नैरोबी के अंदर हुई। वो दोनों पॉइंट डिटेल में कवर किए जाएंगे, उनके अंदर क्या बातें हुई, क्या बातें नहीं हुई, वो सब चीज़ें इसके अंदर कवर की जाएंगी। आप जस्ट इसका वेट कीजिए मार्च वाली का और आपको ये चीज़ें अवेलेबल हो जाएंगी। फिलहाल वीडियो इतनी है। Thanks for watching, take care.